हाँ जी, मेरे प्यारे प्यारे छोटे छोटे बच्चों, कैसे हो आप सब? Welcome to Doubtnut. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Doubtnut में। हम्म, कैसे हैं आप सब? अच्छे से पढ़ाई में मन लग रहा है या नहीं लग रहा है? नहीं लग रहा है तो ऑब्वियसली लगाना पड़ेगा, है ना? क्यों? क्योंकि आप सब क्या कर रहे हो, नीट की प्रिपरेशन कर रहे हो ना ट्वेल्थ क्लास के साथ साथ, जो बहुत ही ज्यादा क्या है, जरूरी है, है ना? तो बच्चा लोग, मैं हूं विजेता, आपकी Biology टीचर, और हम यहाँ पर बात कर रहे थे अपने चैप्टर के बारे में। तो कौन सा था हमारा चैप्टर? तो हम बात कर रहे थे मानव जनन यानी कि Human Reproduction के बारे में, ठीक है? तो जो जल्दी से इस चैप्टर का, आई I mean mean, इस लेक्चर का ओवरव्यू लेते हैं कि आज हम एक्चुअली में क्या बात करने जा रहे हैं। हम्म, चलो चलते हैं। तो ये देखो, हम आज बात करेंगे मानव में लिंग निर्धारण, हम्म, यानी कि sex determination in human beings, और दूसरा विदलन यानी कि क्लीवेज। तो ये दो चीजें हैं जो आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे। छोटी-छोटी सी चीजें हैं लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इनको मिस बिल्कुल नहीं करना है। हाँ, अच्छे से क्या करना है आपको, समझना है, ठीक है? और समझने के लिए क्या करना है आपको, यहाँ पर बने रहना है। जरा सा भी इधर से उधर हो जाओगे तो समझ में बिल्कुल नहीं आएगा, फिर आप बोलोगे मैम ये तो एरोप्लेन उड़ गया है, नहीं आ रहा है समझ में। तो इसको समझो, ओके, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना है आपको, अपनी सीट की बेल्ट को कस के बांध लेना है और कहीं नहीं जाना है। अपना पानी खाना सब लेके बैठ जाओ। चलो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि एक्चुअली में हमने अपनी लास्ट क्लास में क्या बात करी थी। तो हमने क्या बात करी थी भाई कि नर और मादा जो होते हैं, ठीक है, उनके संभोग से यानी कि उनके इंटरकोर्स से क्या होता है, उनके इंटरकोर्स से क्या होता है कि भाई वहां पर जो योनि होता है यानी कि वेजाइना होता है, हम्म, फीमेल में क्या होता है, वेजाइना होता है, ठीक है। तो उसके अंदर क्या होता है, पुरुष के द्वारा, द्वारा यानी कि मेल के द्वारा क्या हो रहा है भाई, वीर्य सूचन हो रहा है यानी कि इंसेमिनेशन हो रहा है, ठीक है, ओके। उसके बाद क्या होता है भाई, जब वहां पर जो सीमेन है यानी कि सीमेन में क्या है अपना शुक्राणु है यानी कि स्पर्म है, जब वो स्पर्म क्या होते हैं कि एक फीमेल की बॉडी में चले जाते हैं, फिर क्या होता है भाई, जरूरी है कि उनको, उनका वहां पर गतिशील होना यानी कि उनकी वहां मूवमेंट क्या होनी चाहिए, बहुत ज्यादा तेज होनी चाहिए। तो हम कह सकते हैं कि भाई जो गतिशील शुक्राणु होते हैं, ठीक है, वो गर्भाशय ग्रीवा से होते हुए गर्भाशय में पहुंच जाते हैं यानी कि यूट्रस में पहुंच जाते हैं फीमेल के। हम्म, और यूट्रस का कौन सा पार्ट होता है, वो यूट्रस का पार्ट होता है तुम्बिका, यानी कि जिसको क्या बोलते हैं, एम्पला बोलते हैं, राइट, ठीक है। चलो ये एम्पला तक यानी कि तुम्बिका तक पहुंच गए हैं। फिर क्या होता है कि भाई जहाँ अंडाशय होता है ना, ठीक है, वो क्या करता है भाई, मोचित अंडाणु, ठीक है, वहां से जो मोचित अंडाणु होता है वो क्या करता है, तुम्बिका तक पहुंच जाता है, ठीक है। जो अंडाशय होता है, जो एग रिलीज करता है, वो कहाँ पहुंचता है, वो वो पहुंचता है भाई तुम्बिका में। किस चीज के लिए पहुंचता है वो, निषेचन के लिए पहुंचता है यानी कि फर्टिलाइजेशन के लिए पहुंच रहा है वहां पे, ठीक है। क्योंकि भाई जो मेल स्पर्म है वो वहीं तो उसका वेट कर रहा है ना कि भाई जब एग आएगा हम मिलेंगे तो क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, निषेचन होगा, राइट। तो इसीलिए ओके। फिर क्या होता है भाई, निषेचन में क्या होता है कि जो नर के क्या होते हैं, शुक्राणु होते हैं और मादा के क्या अंडाणु होते हैं, एक ही समय पर मौजूद होते हैं, तभी वहां क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होता है। हम्म, अगर वहां पे क्या हुआ, शुक्राणु मौजूद है और अंडाणु वहां मौजूद नहीं है, तो क्या वहां पे निषेचन होगा? बिल्कुल भी नहीं होगा, है ना। और इसी तरीके अगर इसका उल्टा है कि भाई भाई वहां पर अंडाणु मौजूद है और वहां पर क्या है, शुक्राणु नहीं मिला हमको, तो क्या होगा, क्या निषेचन होगा? नहीं होगा। बस यही वो रीजन है कि भाई जो सभी संभोग क्रियाएं होती हैं, यानी कि जो इंटरकोर्स प्रोसेस होता है, जितने भी होते हैं, जब तक कि वो पॉसिबल नहीं होंगे, कंप्लीट नहीं होंगे, जब तक कि शुक्राणु और अंडाणु वहां पर मौजूद नहीं होंगे, ठीक है। चलो फिर क्या देखा था हमने भाई, जिससे निषेचन व संभवता की स्थिति तक नहीं पहुंचते। क्यों नहीं पहुंचते भाई, दोनों में से एक भी मिसिंग होता होगा तो कैसे होगा? हाँ, हम्म। अब एक शुक्राणु जो होता है, ठीक है, वो क्या है, अंडाणु से पारदर्शी अंडावरण, यानी कि क्या होता है, जोना पेल्यूसिडा, ठीक है, के संपर्क में आता है। उससे क्या होता है कि भाई जो दूसरे स्पर्म्स हैं, दूसरे शुक्राणु हैं, वो क्या करते हैं, उसके अंदर नहीं आ पाते हैं। किसके अंदर नहीं आ पाते हैं? एग के अंदर, अंडाणु के अंदर नहीं आ पाते हैं। जैसे ही एक शुक्राणु क्या करेगा, उस जो मादा के क्या है, युग्मक है, उसके साथ कांटेक्ट में आएगा, ठीक है, एग के साथ कांटेक्ट में आया तो क्या हुआ, जैसे ही स्पर्म उसके कांटेक्ट में आएगा, दूसरे सभी स्पर्म्स क्या होंगे, उससे दूर हो जाएंगे। ये तो ये पहला वाला स्पर्म क्या बोलेगा, भाई अब मेरा राज है, ये मेरा अड्डा है, तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है, ठीक है। चलो ये हमने बात करी थी अपनी लास्ट क्लास में, ठीक है। चलो इसको आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि भाई आगे हमने और क्या बात करी थी। हमने देखा था कि भाई जो मादा का शरीर होता है, हाँ, जो मादा का क्या है, शरीर, मादा का शरीर, ठीक है, इसके कौन से भाग में निषेचन हुआ था, अंडवाहिनी में हुआ था, है ना, अंडवाहिनी, ठीक है, यानी कि फेलोपियन ट्यूब में हुआ था, ठीक है। और अंडवाहिनी के कौन से पार्ट में हुआ था, तुम्बिका रीजन में हुआ था, हाँ, तुम्बिका, ठीक है। फिर क्या हुआ था कि भाई जो नर युग्मक था, हम्म, नर युग्मक और मादा युग्मक जो दोनों थे, उन दोनों के मिलने से क्या बना था, युग्मनज बना था, यानी कि जाइगोट। तो हम कह सकते हैं भाई नर, ठीक है, ये क्या था भाई, एन प्लस मादा, दोनों क्या थी, अगुणित संरचनाएं थी। और ये दोनों जब अगुणित संरचनाएं मिली आपस में मिली, इनका क्या हुआ, फ्यूजन हुआ, तो हमको क्या मिला, द्विगुणित संरचना मिली, जिसको हमने टू एन बोला, यानी कि जाइगोट बोला, ठीक है। तो ये दोनों क्या है, अगुणित संरचनाएं हैं, ठीक है। इनसे क्या हुआ भाई, युग्मनज बना, युग्मनज, जिसको क्या बोलते हैं हम? जाइगोट बोलते हैं। और ये जाइगोट कैसा होता है? द्विगुणित होता है, यानी कि हम कहते हैं कि भाई ये टू एन है, ठीक है। अब क्या होता है, हमने क्या बोला था कि भाई जो नर होता है और जो मादा होती है, इन दोनों से क्या है, 23 इससे और 23 इससे मिलते हैं। तो ये इसको कितने मिले जाइगोट को? 46 मिले। हम्म, यही बात करी थी हमने कि भाई 23 गुणसूत्र यहाँ है, ठीक है, गुणसूत्र यहाँ है, ओके, ठीक है, 23 यहाँ है और 23 यहाँ है। गुणसूत्र क्या? क्रोमोसोम्स, ठीक। अब ये 23 और 23 जब यहाँ प्लस हो रहे हैं तो इसको कितने मिल गए? 46 मिल गए हैं, ठीक है। तो इसके पास कितने हो गए? 46 हो गए। तो जो जाइगोट होता है उसको आधे अपने पिता से मिलते हैं और आधे अपने माता से मिलते हैं गुणसूत्र, ठीक है। इसी वजह से क्या होता है, हम बोलते हैं ना कि बच्चा अपने पिता जैसा लग रहा है या अपने माँ जैसा लग रहा है, हम्म, इसीलिए होता है क्योंकि आधे आधे गुण क्या है, जो कैरेक्टर्स हैं, आधे माँ से मिलते हैं और आधे पिता से मिलते हैं, करेक्ट, ओके। चलो अब हमने बात करी थी भाई कि इतने सारे शुक्राणु थे, ठीक है, कितने सारे थे? बहुत सारे थे, ये है शुक्राणु, ठीक, कितने? लगभग 2 से 3 मिलियन, 200 से 300 मिलियन, ठीक है। इनमें से कितने पहुँचे थे गर्भाशय तक? इनमें से सिर्फ 200 से 250 पहुँचे थे, ठीक है। कितने पहुँचे थे? 200 से 250 पहुँचे थे। कहाँ? गर्भाशय में पहुँचे थे, है ना। अब क्या हुआ था कि इन सभी में से, इन सभी में से सिर्फ एक ही शुक्राणु ऐसा था, इन सब में से सिर्फ एक था, ओनली वन, ठीक है, जो क्या हुआ मादा के अंडाणु के साथ क्या हुआ था, जाके मिल गया था, और जिससे हमको क्या मिला था? युग्मनज, ठीक है, जिससे हमें क्या मिला? युग्मनज बना। तो हम बात करते हैं कि भाई ये युग्मनज क्या होता है, ठीक है, और क्या होता है, हम्म, और जो है, अ, क्या बोलते हैं, युग्मनज क्या होता है, और जो माता पिता के शुक-, अ, जो माता के पास क्या होता है, अंडाणु होता है, और पिता के पास क्या शुक्राणु है। जब इन दोनों का निषेचन हो रहा है तो जो होने वाली संतति है वह कौन है? वो यही तो है ना, युग्मनज जो बना है हमारा, हाँ यही तो है। तो हम ये कैसे पता लगाएँगे कि भाई संतति लड़का है या लड़की है, ठीक है। तो आज हम इसी के बारे में बात करते हैं। यही है हमारा क्या आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक, जिसको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, यहीं पे बने रहना है और देखना है कि आगे आगे हम क्या इंटरेस्टिंग सी बातें करते हैं। हम्म, चलो आगे बढ़ाते हैं अपनी गाड़ी को, ठीक है।
ओके, अब हम जानते हैं भाई कि जो मानव होता है, ठीक है, चलो अगले पेज पे आ जाते हैं, क्योंकि हम मानव में लिंग निर्धारण की बात कर रहे हैं, यानी कि sex determination in human beings की बात कर रहे हैं, हम्म, कि हम कैसे डिटरमाइन करते हैं कि ये लड़का है या लड़की है, ठीक है ना। ओके, तो अगर हम बात करते हैं तो क्या देखते हैं हम कि जो मानव है, ठीक है, मानव में क्या हो रहा है कि 46 गुणसूत्र हैं। हम्म, क्या है? 46 गुणसूत्र। इस 46 गुणसूत्र का मतलब क्या है? हाँ, इसका मतलब है कि भाई 23 पेयर हैं, ठीक है, 23 पेयर, और ये दोनों नर और मादा में होते हैं, ठीक है, 46 और 46 दोनों में होंगे, नर और मादा दोनों में, यानी कि 23 पेयर है। हम्म, नर और मादा दोनों में मिलते हैं ये, ठीक है, 23 पेयर्स, 23 मतलब 46 हो गए, ठीक है। चलो ठीक है, अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो अगर हम देखें कि भाई ठीक है 46 गुणसूत्र हैं ये, ठीक है, तो यहाँ पे पहले मादा की बात करते हैं। चलो मादा यानी कि फीमेल हो गई हमारी, ठीक है, ये हो गई मादा। और यहाँ किसकी बात करते हैं हम? नर की बात करते हैं, यानी कि मेल की बात करते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम यहाँ देखते हैं हमने क्या बात करी कि जो मादा है इसके पास कितने 23 पेयर्स हैं, यानी कि 23 जोड़े हैं, ठीक है, किसके? गुणसूत्र के, गुणसूत्र मतलब क्रोमोसोम्स के। और सेम यहाँ पहले, अच्छा, अच्छा ठीक है, चलो पहले इसी की बात कर लेते हैं, मेल पे हम बाद में आएँगे, ठीक है। अब 23 पेयर्स हैं इसके पास, ठीक है, किसके होते हैं 23 पेयर्स? एक्स और एक्स के होते हैं। इसके पास जो दोनों हैं वो सेम है, एक्स और एक्स ही है, ठीक है, ये दोनों सेम है यहाँ पर, ठीक, ओके। ये जो गुणसूत्र होते हैं ये समान प्रकार के होते हैं, ये भी जान लो आप, समान प्रकार के होते हैं, मतलब एक से होते हैं गुणसूत्र, एक्स और एक्स, ठीक है, इनमें कोई डिफरेंस नहीं होता है, हम्म, ठीक है। उसके बाद अगर हम मेल्स की बात करते हैं तो मेल्स में क्या होता है, मेल्स में अगर हम मेल्स को देखते हैं तो यहाँ क्या होता है, इसके पास भी क्या होते हैं, इसके पास 22 जो गुणसूत्र होते हैं, गुणसूत्र जो होते हैं 22 जो पेयर होता है गुणसूत्रों का, ठीक है, वो क्या है, हम्म, वो है भाई क्या, एक समान, एक समान होते हैं ये, ठीक है, ये क्या है, एक समान है। कौन से हैं ये, एक्स एक्स, ये होते हैं, ठीक है। जो 22 पेयर हैं गुणसूत्र के वो एक समान है, मतलब एक्स एस एक्स एक्स। यहाँ क्या थे 23 थे और दोनों क्या 23 पेयर्स थे एक्स एक्स के, और वहां पे क्या है 22 पेयर हैं गुणसूत्र के, मतलब एक्स एक्स के। लेकिन यहाँ पर ट्विस्ट क्या आता है कि यहाँ पर, यहाँ पर सिर्फ only one, one, only one लिख देती हूँ, देखो सिर्फ ओनली वन होता है जो अलग होता है, जो अलग होता है, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, लिंग गुणसूत्र बोलते हैं, यानी कि सेक्स क्रोमोसोम बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलेंगे इसको, सेक्स क्रोमोसोम, क्रोमोसोम, ठीक है, यानी कि लिंग गुणसूत्र, ठीक है। और ये कौन सा होता है, यही होता है हमारा मेन, यानी कि एक्स वाई, ठीक है, जो डिसाइड करता है कि क्या डिसाइड करता है कि जो होने वाली संतति है, हम्म, जो होने वाली संतति है वो नर है या मादा है। कौन डिसाइड करता है? ये डिसाइड करता है जो हमारा लिंग गुणसूत्र है, यानी कि सेक्स क्रोमोसोम है, यही रिस्पॉन्सिबल होता है बताने के लिए कि भाई लड़का होगा या लड़की होगी। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो फीमेल है, मादा है, उसका कोई भी रोल नहीं है ये बताने में, या फिर लड़का पैदा करने में या लड़की पैदा करने में इस बेचारी का कोई भी रोल नहीं है, क्योंकि इसके पास तो दोनों क्या है, एक्स एक्स है ना भाई, इसके पास तो सेक्स क्रोमोसोम है ही नहीं। हाँ, तो कौन रिस्पॉन्सिबल हुआ लड़का और लड़की के लिए? ये एक्स वाई, यानी कि सेक्स क्रोमोसोम। किसमें है सेक्स क्रोमोसोम? मेल में है। समझ रहे हो आप? ओके, चलो यहाँ तक मुझे लगता है पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा आपको। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं, उसको देखते हैं। अब हम बात करते हैं भाई नर और मादा की, ठीक है। अगर हम इनका क्रॉस करवाते हैं, हम्म, ठीक है, ये क्या है भाई, हमारी मादा आ गई, चलो, यानी कि हमारी फीमेल, या इसको बोल दो मदर। हम्म, यहाँ क्या आ गया हमारा, नर आ गया है, यानी कि फादर बोल दो, हम्म, या मेल बोल दो, ठीक है। ओके चलो अब देखते हैं कि भाई हमारी मादा के पास क्या होता है। एक्स एक्स होता है इसके पास, है ना, इस, इसके पास क्या हुआ, एक्स वाई हुआ, है ना। मादा के पास एक्स एक्स और नर के पास क्या है, एक्स वाई। करेक्ट है बिल्कुल, यहाँ तक सभी को क्लियर है चीजें। चलो आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है कि अगर हम देखें कि ये जो फीमेल है, इस फीमेल का जो ये वाला एक्स है, इस वाले एक्स के साथ मिलाएंगे इसको। अगर हम इन दोनों को मिलाते हैं, हम्म, क्या बना, इन दोनों को मिलाने से भाई एक्स एक्स मिला हमें, है ना। और इसी को हम इसके साथ मिला दें, क्या मिला हमें? एक्स वाई मिला। इसका मतलब क्या हुआ कि भाई अगर ये एक्स के साथ मिल रहा है तो लड़की हो रही है, है ना, और ये वा, यही वाला एक्स अगर वाई के साथ मिल रहा है इसके साथ, तो क्या हो रहा है? लड़का हो रहा है, है ना, करेक्ट है बिल्कुल। इसको हम ऐसे भी साइन दिखा सकते हैं कि ये लड़का, लड़के का साइन है मेल का, और ये फीमेल का साइन है, ठीक है, ओके। अब हमारे पास ये वाला जो है, ये एक्स, ये भी बचा हुआ है। हम्म, अगर अब हम इसका करवाते हैं कि ठीक है भाई, इसका किससे हुआ? इससे हुआ, क्या बना? एक्स एक्स बना, यानी कि लड़की बनी, ठीक है बिल्कुल, ओके। अब इस वाले का अगर इस वाई के साथ होगा तो क्या होगा? एक्स वाई, यानी कि लड़का, ठीक है, ओके जी। तो इसका मतलब क्या है कि लड़का और लड़की होने के दोनों 50-50 चांसेस होते हैं, ठीक है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि भाई पूरे पूरे चांसेस हैं, चांसेस हैं पूरे पूरे, किसके? 50-50% है, 50-50% कि भाई लड़का भी हो सकता है, ठीक है, और लड़की भी हो सकती है। क्यों? क्योंकि भाई दो तो देखो, दो क्या बन रहे हैं, एक्स वाई और एक्स वाई, दो हैं यानी कि लड़का, और एक्स एक्स और एक्स एक्स यानी कि लड़की, तो बराबर हो रहा है ना, है ना। तो क्या कह सकते हैं हम कि भाई 50-50 चांसेस हैं कि लड़का भी हो सकता है और लड़की भी हो सकती है, हम कुछ नहीं कह सकते हैं। हम्म, अब एक और चीज कि भाई हम जानते हैं कि जब एक्स और वाई मिलेगा, एक्स और वाई मिलेगा तब ही लड़का पैदा होगा, ठीक है। जब एक्स और वाई मिलेगा तभी लड़का पैदा होगा, और जब एक्स एक्स मिलेगा तो लड़की पैदा होगी। इस चीज को ध्यान में रखना है कि मेल रिस्पॉन्सिबल होता है कि क्या बच्चा पैदा होगा, लड़का या लड़की, फीमेल रिस्पॉन्सिबल नहीं होती है। इस चीज को अच्छे से आप इस कंसेप्ट को अपने दिमाग में बैठा लो कि फीमेल रिस्पॉन्सिबल नहीं है लड़का या लड़की पैदा करने के लिए। ओके बिल्कुल, चलो ठीक है, आगे बढ़े। हम्म, मुझे उम्मीद है कि यहाँ तक आपको समझ में आ रहा होगा और इंटरेस्ट भी आ रहा होगा कि हाँ चलो कुछ अच्छा नया सीखने को मिल रहा है। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है चलो।
ओके, चलो अब कुछ चीजें देख लेते हैं हम लोग कि भाई इसी चरण में क्या होता है। हम्म, शिशु के लिंग का निर्धार, निर्धारण होता है, निर्धारित होता है शिशु का लिंग जो होता है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं इस चरण में क्या हो रहा है कि भाई जो शिशु होता है, ठीक है, जो शिशु है उसके लिंग का निर्माण हो रहा है, लिंग जो है उसका क्या हो रहा है, निर्धारण हो रहा है, निर्धारण, ठीक है, यानी कि कि वो लड़का होगा या लड़की होगी, कि वो लड़का होगा या लड़की होगी, ठीक है। ओके, अब हम बात करते हैं भाई स्त्री में जो गुणसूत्र का स्वरूप है, ठीक है, अगर हम स्त्री की बात करते हैं तो स्त्री में जो गुणसूत्र है, गुणसूत्र का स्वरूप जो है वो क्या होता है, जो एक फीमेल होती है उसके पास कौन से पेयर होते हैं, एक्स एक्स है ना, क्या पेयर है, एक्स एक्स पेयर है, ठीक है। और अगर हम मेल की बात करते हैं, अगर हम मेल की बात करते हैं, ठीक है, अरे अगर हम मेल की बात करते हैं, पेन ही चूज नहीं किया था, मेल यानी कि नर, तो नर का स्वरूप क्या है, गुणसूत्र का स्वरूप क्या है भाई, एक्स वाई है। हम्म, इसीलिए, इसीलिए क्या होता है, स्त्री द्वारा उत्पादित सभी अगुणित युग्मकों, इसीलिए स्त्री द्वारा उत्पादित सभी अगुणित युग्मकों, कौन से युग्मक होते हैं स्त्री के पास, अंडाणु होते हैं, है ना, अंडाणु, ठीक है। इसमें क्या होता है, कौन सा लिंग होता है, एक्स लिंग होता है, है ना, एक्स लिंग होता है। वहीं अगर हम बात किसकी, नर की करते हैं, तो नर द्वारा उत्पादित जो अगुणित युग्मक होते हैं कौन से होते हैं इसके पास, शुक्राणु होते हैं, ठीक है। इनमें क्या होता है, वाई लिंग होता है, ठीक है, वाई लिंग गुणसूत्र, ठीक है, वाई लिंग गुणसूत्र ऐसे लिख देती हूँ, ठीक है, गुणसूत्र, ठीक है। इसीलिए, इसीलिए क्या होता है, 50% शुक्राणु में एक्स लिंग होते हैं, 50% शुक्राणु में क्या होता है? हाँ, एक्स लिंग गुणसूत्र होता है, ठीक है, एक्स लिंग गुणसूत्र, गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। और जो दूसरा 50% बचा, पहले 50% में क्या है, एक्स लिंग गुणसूत्र है, और जो दूसरा है, दूसरे में क्या है, वाई, ठीक है, वाई गुणसूत्र, हम्म। दूसरे में क्या है, हाँ, जो दूसरा 50% शुक्राणु है, 50% शुक्राणु, इसमें क्या है, वाई लिंग गुणसूत्र है, ठीक है, इसमें क्या है, वाई लिंग गुणसूत्र, ठीक है, बिल्कुल क्लियर सबको यहाँ तक, हम्म, कि भाई जो शिशु का लिंग निर्धारण होता है वो यहीं पर होता है, ठीक है, कि भाई लड़का होगा या लड़की होगी, समझ में आया? ओके, जो स्त्री का गुणसूत्र का स्वरूप होता है वो एक्स एक्स होता है, है ना, और जो नर का होता है वो क्या होता है, एक्स वाई होता है। अब जो स्त्री द्वारा उत्पादित किए जाते हैं अगुणित युग्मक यानी कि अंडाणु, उनमें कौन सा है, उनमें एक्स लिंग गुणसूत्र होता है, सिर्फ और सिर्फ एक्स होता है फीमेल्स के पास। और जो मेल्स होते हैं, ठीक है, उनके अगुणित युग्मक कौन से, शुक्राणु यानी कि स्पर्म्स हैं, उनके पास कौन सा है, वाई गुणसूत्र है, ठीक है। अगर हम नर में जो शुक्राणु होते हैं उनकी बात करते हैं तो 50% क्या है उसमें, एक्स है, और 50% क्या है, वाई है। करेक्ट, बिल्कुल यहाँ तक। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब ये इस बात पे निर्भर करता है, कितने लिख के लेते हैं यहाँ पे, 5। अब ये चीज इस बात पे निर्भर करेगा कि निर्भर करेगा कि x जो है, हम्म, कि x या y लिंग गुणसूत्र, लिंग गुणसूत्र वाले शुक्राणुओं में से कौन सा जो होगा वो अंडाणु के साथ जाके मिलेगा, ठीक है। अब लड़का लड़की तो तभी बनेगा ना जब पहले ये देखना पड़ेगा कि भाई एक्स या वाई लिंग, लिंग गुणसूत्र जो है उनमें से एक्स जाएगा एक्स के पास या वाई जाएगा, है ना, क्योंकि फीमेल के पास तो दोनों एक्स है, मेल के पास चॉइस होती है कि या तो एक्स जाएगा या वाई जाएगा, ठीक है। तो ये इस बात पे निर्भर करेगा एक्स या वाई लिंग गुणसूत्र इनमें से कौन सा, इनमें से कौन सा जो है किसके पास जाएगा, हाँ अंडाणु के पास जाएगा, अंडाणु के पास जाएगा, ठीक है। अब जिस युग्मनज में क्या होता है भाई, एक्स एक्स गुणसूत्र होंगे, जिस युग्मनज में एक्स एक्स गुणसूत्र होंगे, जिस युग्मनज में क्या हो रहे हैं, एक्स एक्स गुणसूत्र होंगे, ठीक है, एक्स एक्स गुणसूत्र होंगे, वो क्या होगी, एक लड़की होगी। हम्म, वो क्या होगी, एक लड़की होगी, ठीक है, लड़की के स्वरूप में होगी। जबकि क्या होगा, जिस युग्मनज में क्या एक्स वाई गुणसूत्र होंगे, ठीक है, जिस युग्मनज में एक्स वाई होंगे वो क्या होगा, वो लड़का होगा, है ना। तो एक्स एक्स का मतलब है कि वो लड़की के रूप में विकसित हो रही है और एक्स वाई का मतलब है कि वो लड़के के रूप में विकसित विकसित हो रही है, ठीक है। यहाँ तक कोई डाउट है? चलो इसको कंटिन्यू करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो इसीलिए वैज्ञानिक रूप से ये कहा जाता है भाई कि एक जो पुरुष होता है वो ही किस लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वो रिस्पॉन्सिबल होता है भाई कि लड़का होगा या लड़की होगी, ठीक है। एक जो फीमेल है, मादा है, माँ है, वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होती है, ठीक है। तो ये गलतफहमी क्या है, ये अपने दिमाग से हमको निकाल देनी है और इसी वजह से ये चीज़ें यहाँ पर आपको पढ़ाई जाती हैं कि आप लोग एडुकेटेड बनो, ठीक है, उन चीज़ों को समझो, हम्म, क्योंकि ये चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है। पुराने ज़माने में क्या होता था, पुराने ज़माने में क्या, आज भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं, ठीक है, जिनकी सोच यही है कि अगर कोई औरत जो है लड़का पैदा नहीं कर पा रही है तो वो जिम्मेदार है इसके लिए, है ना। लेकिन ये चीज़ गलत है। अब आप लोग क्या हो, आप Biology के स्टूडेंट्स हो, तो आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए कि एक जो फीमेल है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है कि भाई लड़का पैदा क्यों नहीं हो रहा है। हम्म, कौन रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए? एक मेल रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि जो सेक्स क्रोमोसोम है वो किसके पास है? सेक्स क्रोमोसोम मेल के पास है, पुरुष के पास है, मादा के पास तो है ही नहीं ना, उसके पास तो दोनों एक्स एक्स हैं। तो एक्स वाई किसके पास है? फीमेल, मेल के पास है। हाँ, तो कौन रिस्पॉन्सिबल है? मेल रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो ये जो गलत धारणाएं हैं, ठीक है, गलत बातें हैं, यहां से निकाल के इसको डस्टबिन में फेंक देना है, हम्म, और हमको अच्छी चीजें सोचनी है, ठीक है। लड़का लड़की दोनों बराबर होते हैं, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, हमको ये मानना है और सच भी यही है, सही है ना। हम्म, तो अगर आपके सामने आपको ऐसी बातें बोले तो मना कर देना कि आप गलत हो। हम्म, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ ठीक है, चलो अब किसकी बात करते हैं, हम बात करते हैं मादा के शरीर की, ठीक है। तो जहां पर क्या हुआ था, निषेचन की क्रिया हुई थी, वहां चलते हैं। चलो भाई, ये इस तरीके से क्या था, स्ट्रक्चर था हमारा, हाँ, ऐसे करके, ऐसे करके स्ट्रक्चर था हमारा, ठीक है। ये क्या थी, फिम्ब्री थी, ठीक है। इस फिम्ब्री के नीचे क्या था, ये अंडाशय थे, है ना।
ठीक है, इस तरीके से क्या थी ये? योनि ग्रीवा थी, ठीक है, और उसके गर्भाशय ग्रीवा, ठीक है। अब क्या होता है भाई कि हमने क्या बात करी थी कि ये वो जगह है, हाँ ये वो जगह है, कौन सी? तुम्बिका, जहाँ क्या हुआ था? निषेचन, ठीक है, यहाँ क्या हुआ था? निषेचन हुआ था। कैसे हुआ था? जब कैसे हुआ था? जब युग्मकों का संलयन हुआ था, हम्म, जब संलयन हुआ था, संलयन के बाद, ठीक है, यहाँ क्या बना उसके बाद? संलयन के बाद युग्मनज बना, ठीक है, क्या बन गया? युग्मनज बना, ठीक है। अब क्या होगा? अब एक हफ्ते बाद, हम्म, अब क्या होगा? एक हफ्ते बाद क्या होता है? ये गर्भाशय में पहुंच जाता है। हम्म, एक हफ्ते बाद क्या होता है? अगर हम एक हफ्ते की बात करते हैं, एक हफ्ते के बाद ये कहाँ पहुंचता है? गर्भाशय में, ठीक है, गर्भाशय में आता है, ठीक है। तब तक ये क्या करता है? तब तक ये क्या करता है भाई? अपने स्ट्रक्चर को बदलता रहता है। हम्म, तब तक ये अपने स्ट्रक्चर को कैसे बदलता है? समसूत्री विभाजन के द्वारा। हम्म, समसूत्री विभाजन पूरे तरीके से नहीं बोलते हैं हम उसको, क्या बोलते हैं? विदलन बोलते हैं। हम्म, क्या बोलते हैं? विदलन बोलते हैं, ठीक है। तो चलो अब क्या हुआ कि ठीक है, हमने क्या बात करी थी कि हमारे गर्भाशय में तीन लेयर्स होती हैं, है ना। सबसे अंदर की लेयर्स, लेयर के बारे में हम बात करते हैं। सबसे अंदर की कौन सी थी? एंडोमेट्रियम थी, है ना, ये थी। चलो इसके बारे में बात करते हैं। ये कौन सी थी? अंतः परत, अंतः क्या थी? अंतः स्तर, हम्म, अंतः परत, हम्म, अंतः परत। ये अब सवाल आता है कि भाई निषेचन तो यहाँ हुआ, लेकिन शिशु यहाँ कैसे पहुंच रहा है? यहाँ कहाँ? इस अंतः परत यानी कि एंडोमेट्रियम में कैसे पहुंच रहा है शिशु? ठीक है, निषेचन तो यहाँ हुआ है, ये यहाँ से चलते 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 अपने आप तो आएगा नहीं, है ना, कैसे आएगा? तो अब हम इसी की बात करते हैं। हम्म, तो भाई युग्मनज भ्रूण में चेंज हो जाता है, ठीक है। ये जो युग्मनज यहाँ बना, क्या होगा? ये युग्मनज भ्रूण में बदल जाता है, ठीक है। ये क्या हुआ? भ्रूण में बदल गया। कहाँ लिख देते हैं इसको? चलो ठीक है, अच्छा ये भ्रूण में बदल गया, ठीक है। तब वो जो भ्रूण था, तब ये जो भ्रूण है, चलो यहाँ लिख दें, तो ये युग्मनज जो था, युग्मनज, ये क्या हुआ? भ्रूण में बदला, ठीक है। ये किस में बदला? भ्रूण में बदला। ओहो, ठीक है, ये किसमें बदलेगा? भ्रूण में। ठीक है, भ्रूण में बदलने के बाद सात दिन तक, सात दिन के बाद ये क्या करेगा? सात दिन बाद ये क्या करेगा? कहाँ पहुंचेगा? अंतः परत में पहुंचेगा। ठीक है, अंतः परत पे पहुँच के क्या हो जाता है? ये रोपित हो जाता है। ठीक है, रोपित हो जाता है। अब जब ये रोपित हो जाता है तो इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं तब अंतःरोपण। ठीक है, अंतःरोपण। ठीक है, जिसको क्या बोला हमने? इम्प्लांटेशन। ठीक है, क्या बोला हमने इसको? इम्प्लांटेशन। ये प्रोसेस होती है। युग्मनज बना, युग्मनज किसमें? भ्रूण में बदल गया। ये भ्रूण सात दिन बाद यहाँ से घूम फिर के, घूम फिर के, घूम फिर के यहाँ पर आकर, ठीक है, अंतः परत यानी कि एंडोमेट्रियम में आके क्या कर रहा है, ये यहाँ पर रोपित हो जा रहा है। और ये जो प्रोसेस हो रही है इसको हमने क्या बोला? ये जो यहाँ पर आके रोपित हुआ है इसको क्या बोला हमने? अंतःरोपण बोला हमने। हम्म, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, और देखते हैं कि ये जो सात दिन थे, ठीक है, ये जो सात दिन थे यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में, ठीक है, ये जो सात दिन थे, सेवन डेज, यहाँ पर क्या हुआ था, इनकी बात करते हैं। चलो अगले पेज पे चलते हैं। ठीक है, चलो अब हम बात करते हैं कि भाई ये क्या था हमारा, एक युग्मनज था, युग्मनज। ठीक है, ये हमारा क्या है? युग्मनज है। ठीक है, इसके बाहर क्या था? युग्मनज के बाहर जोना पेल्यूसिडा, हम्म, ठीक है, और कोरोना रेडिएटा। ये क्या हमारी जोना पेल्यूसिडा है ये हमारी, ठीक है, जेड पी लिख देते हैं इसके बाहर हम। ठीक है, अब कोरोना रेडिएटा भी था इसके बाहर, थी ना, इसके बाहर ये क्या है? कोरोना रेडिएटा, कोरोना रेडिएटा। ठीक है, ठीक है जी। अब क्या होगा, यहाँ पर युग्मनज बनने के बाद भी हम जानते हैं कि भाई ये जो जोना, आ, जोना पेल्यूसिडा है ये ऐसी ही रहेगी, लेकिन ये जो कोरोना रेडिएटा है ये आगे चल के धीरे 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 चल के क्या करेगी, डिसअपियर हो जाएगी, गायब हो जाएगी। लेकिन ये जोना पेल्यूसिडा ये ऐसे ही रहती है, ये एंड में जाके इसका काम खत्म होता है। हम्म, ठीक है, अब यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, अब यहाँ जैसे ही क्या होगा, क्या होगा, समसूत्री विभाजन होगा। इसको एरो थोड़ा बड़ा कर देते हैं, ठीक है। जैसे ही क्या हुआ, समसूत्री विभाजन, ये लो। अब जैसे ही समसूत्री विभाजन हुआ तो समसूत्री विभाजन कैसा, जिसको हम विदलन कहते हैं, ठीक है, समसूत्री विभाजन।
ठीक है, क्या बोलेंगे? विदलन, यानी कि क्लीवेज बोलेंगे। अब अब जैसे ही ये प्रोसेस यहाँ हुई तो क्या होगा? हम्म, जैसे ही ये प्रोसेस होगी तो यहाँ पर क्या होगा? अभी तो एक है, ये एक किसमें डिवाइड हो रहा है? टू में डिवाइड हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है, ये ऐसे, ये दो में टूट गया, ठीक है। समसूत्री में क्या होता है कि भाई सम मतलब बराबर रहता है, हम्म, आधा नहीं होता है, है ना, यही बात करें समसूत्री में ऐसा होता है ना, हम्म। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर जो प्रोसेस होती है कि जो कोशिका होती है ना, कोशिका के साइज में चेंज नहीं आता है। अगर हम बोले तो यहाँ कोशिका के साइज में चेंज नहीं आएगा, जो साइज होगा उसमें कोई भी चेंज नहीं आता है। लेकिन क्या होता है, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, बढ़, जो ये जो बढ़ती है ना सेल्स, ये सेल्स बढ़ती रहती हैं, ठीक है, लेकिन क्या होती है, छोटी होती जाती है। सेल्स बढ़ेंगी लेकिन क्या होगी, छोटी हो जाएगी, ठीक है। उफ, ओके, मतलब कैसे सेल्स क्या कहूँगी कि गुच्छे गुच्छे जैसी शेप में हो जाती है, ठीक है, हम्म, ओके। चलो उसके बाद क्या हुआ भाई, यहाँ पर ये हुआ। अब यहाँ पर क्या है कि जो इसके बाहर क्या है, zona pellucida as it is रहेगी, ठीक है। इसके बाहर हमने किससे बनाई थी, रेड से बनाई थी, ठीक है। ये जो जोना पेल्यूसिडा है ये एज इट इज है, ठीक है, ओके। और फिर ये जो हमने यहाँ पर किसकी बात करी थी, कोरोना रेडिएटा की, ये यहाँ पर क्या हो जाएगी, गायब हो जाएगी। यहाँ जो कोरोना रेडिएटा था, कोरोना रेडिएटा, ये क्या है, गायब। लेकिन ये जोना पेल्यूसिडा अभी भी यहीं पर है, ये कहीं नहीं गई है, ठीक है। और ये जो एक कोशिका थी किसमें विभाजित हो गई है, दो में हो गई है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर क्या होगा भाई, अभी तक क्या थी, यहाँ पे दो सेल बनी, ठीक। अब दो से क्या होगी, चार बन जाएँगी, हम्म, दो से क्या हुई, चार बन गई, ठीक है। एक दो तीन चार, ठीक है। यहाँ कितनी बनी, दो। ये कौन सी संरचना बनी, दो कोशिकीय है, ठीक है, दो कोशिकीय। ये कितनी बनी, चार कोशिकीय, ठीक है। ये कितने, चार कोशिकीय, ये दो कोशिकीय, ठीक है। अब क्या होगा इसके बाद, चार से कितनी बन जाएँगी, आठ बन जाएँगी, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, अरे तो नौ बन गई।
आठ बन जाएँगी। हाँ, कैसे बनेंगी? आठ, एक, दो, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ बन गई। ठीक है, ओके, चलो आठ बन गई। इसको क्या बोलेंगे हम? आठ कोशिकीय। ठीक है, आठ कोशिकीय बनेगी। अब ये जो आठ कोशिकीय है, ठीक है, ये जो आठ कोशिकीय है, यहाँ पर क्या होता है भाई, इसके बाद एक और स्ट्रक्चर बनता है जहाँ आठ के बाद सोलह आती हैं। हम्म, आठ के बाद क्या आ रही है? सोलह आएँगी यहाँ पर। ये मैं ऐसे रफली बना रही हूँ, ठीक है, देख लेना आप। आठ के बाद क्या आ रही है? ये सोलह बन रही है। सपोज करो ये सिक्सटीन बनी है, ठीक है, ये क्या है? सोलह कोशिकीय, ठीक है, ये है सोलह कोशिकीय। अब ये जो आठ से लेके सोलह तक ये जो चेंज हो रहा है, आठ से लेके सोलह तक चेंज हो रहा है, ये क्या कहलाएगा अपना? मोरूला। ठीक है, ये क्या कहला रहा है अपना? मोरूला। ठीक है, मोरूला कहला, कहला रहा है। और ये कब होता है? फोर्थ डे में होता है, फोर्थ डे। ठीक है, ओके जी, चलो ठीक है, आठ से हम सोलह आ गया। अब सोलह के बाद क्या होगा, यहाँ पर इसको थोड़ा सा बड़ा एरो बना देते हैं। हम्म, ठीक है, अब फोर्थ डे ये कहाँ पहुँच जाएगी? यूट्रस में पहुँच जाएगी। फोर्थ डे कहाँ पहुँची? यूट्रस यानी कि गर्भाशय में। कहाँ पहुँची ये? गर्भाशय। ठीक है, कहाँ पहुँच गई ये? गर्भाशय में पहुँच गई है। अब चलो, अब गर्भाशय के पास पहुँचती जा रही है ये, है ना। अब यहाँ क्या होगा, जब ये गर्भाशय के पास पहुंचेगी एक और संरचना बनाएगी ये, ठीक है, एक और संरचना बना रही है ये यहाँ पर, जहाँ पर क्या हो रहा है, थर्टी टू सेल्स बन रही हैं, यानी कि थर्टी टू कोशिकीय बन रहा है। ठीक है, थर्टी टू कोशिकीय, ठीक है, ये क्या है, थर्टी टू है। ठीक है, ये क्या बन रही है, थर्टी टू कोशिकीय बन रही है। ठीक है, यूट्रस के पास ये पहुँचते जा रहे हैं, गर्भाशय के बाद ये पहुँचते जा रहे हैं। ठीक है, इसके बाहर अभी भी जोना पेलुसिडा ऐसे ही है, ये जो है ना, ये जोना पेलुसिडा है ये।
ठीक है, ओके, इसके बाहर जोना पेलुसिडा अभी भी ऐसे ही है, ठीक है, चलो ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि भाई जैसे ही सेल्स में डिवीजन स्टार्ट हो जाता है, जैसे ही इन सेल्स में डिवीजन स्टार्ट हो जा रहा है, समझ जाना कि भ्रूण बनने की क्रिया क्या हो गई है, शुरू हो गई है, ठीक है। अब देखो कितना सारा हुआ ना, देखो दो से चार हो गई, चार से आठ हुई, आठ से सोलह हो गई, सोलह से बत्तीस हो गई, तो क्या हो रहा है, डिवीजन फटाफट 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 होता ही जा रहा है। चौथे दिन पे देखो इसकी हालत ये थी कि ये सिक्सटीन कोशिकीय हो गया था, सोलह कोशिकीय, ठीक है। तो जहां पे डिवीजन यहाँ स्टार्ट हो गया तो समझ जाओ कि भाई अब भ्रूण बनना शुरू हो गया है, तो युग्मनज से भ्रूण वाली पोजीशन पे आ गया ये, ठीक है। चलो ठीक है, अब ये बत्तीस कोशिकीय था, तो इसके बाद क्या होगा, हम्म ओके, इसके बाद एक और चीज आती है, इसके बाद एक और संरचना आती है भाई इस तरीके से। इसको थोड़ा बड़ा बना देते हैं ताकि समझने में आसानी रहे। लो, ठीक है, ये है। अब इसमें क्या होता है, आ, कौन सा कलर उठाते हैं, चलो ब्लू उठाते हैं। हम्म? इसमें क्या होता है, यहाँ पर गुहा का निर्माण होता है। यहाँ पर क्या हो रहा है, गुहा का निर्माण होता है, जिसकी वजह से क्या होता है भाई, जो ब्लास्टोमर होता है, ठीक है, अभी देखते हैं ये क्या होता है। एक तो इस तरीके से ब्लास्टोमर की जो सेल्स होती हैं, ठीक है, जो ब्लास्टोमर की सेल्स है उससे क्या हो रहा है, हाँ, वो दूसरी साइड पे आ जाती है। ये कहाँ आ गई, देखो दूसरी साइड पे आ गई है, ठीक है, ये क्या हो गई, दूसरी साइड पे आ गई है, ठीक है, दूसरी साइड पे आ जाती है, इस तरीके से आ गई, ठीक है। और जो, और क्या होता है इसके साथ साथ दूसरी साइड पे आने के बाद कुछ सेल्स जो है ऐसे ग्रुप में इकट्ठी हो जाती हैं। कुछ सेल्स क्या हुई, ये दूसरी साइड पे आ गई जिन्होंने बाहर इस तरीके से गुच्छा गुच्छा बना लिया, और कुछ सेल्स क्या हुई इस तरीके से एक साथ इकट्ठा हो गई, गुच्छे नुमा संरचना यहाँ पे बना ली, ठीक है। तो ये सेल्स जो होती हैं ऐसे डिवाइड हो जाती हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है भाई, ये जो बाहर वाली होती है, ये बाहर वाली, इसको क्या बोलते हैं हम, पोषकोरक, पोषकोरक यानी कि ट्रोपोब्लास्ट, ठीक है। इसको जो बाहर वाली संरचना है इसको क्या बोला हमने, पोषकोरक बोला, यानी कि ट्रोपोब्लास्ट। अब ये जो अंदर वाला स्ट्रक्चर है, ठीक है, ये जो अंदर वाला स्ट्रक्चर है इसको क्या बोलेंगे, अंतर कोशिका, कोशिकीय समूह, अंतरकोशिकीय समूह यानी कि inner cell mass, inner cell mass, ठीक है। अब क्या होता है, जो मैंने क्या कहा कि यहाँ पे गुहा बननी शुरू हो जाती है, है ना, तो ये क्या है, ये गुहा यानी कि क्या है, कैविटी, ठीक है। ये जो कैविटी होती है इसको क्या बोलोगे आप, हम्म, इसको अलग कलर से दिखाती हूँ, इसको बोलोगे आप ब्लास्टोसील, ब्लास्टोसील, ठीक है। क्या बोला हमने इसको, ब्लास्टोसील। ओके, अब एक और चीज, ये जो पूरा स्ट्रक्चर है, ठीक है, ये जो पूरा स्ट्रक्चर है पूरा यहां से लेके यहां तक का, ये क्या होता है, कोरक, कोरक पुटी, ठीक है, यानी कि ब्लास्टोसिस्ट, ब्लास्टोसिस्ट होता है, ठीक है। ये जो पूरा स्ट्रक्चर है इसके अंदर ये गुहा यानी कि जो कैविटी है इसको क्या बोला हमने, ब्लास्टोसील बोला। ये जो अंदर वाला स्ट्रक्चर है अंतरकोशिकीय समूह यानी कि इनर सेल मास, ठीक है। और ये जो बाहर ब्लू कलर से आपको कोशिकीय संरचना दिख रही है क्या है, पोष कोरक है, करेक्ट बिल्कुल। यहाँ तक किसी को डाउट, एक बार फिर से देख लेते हैं कि चलो ठीक है, युग्मनज था, इसके पास जोना पेलुसिडा और कोरोना रेडिएटा दोनों थी, ठीक। यहाँ पर क्या हुआ, विदलन जैसा एक समसूत्री विभाजन हुआ, विदलन जैसा, ठीक है। कोरोना रेडिएटा यहाँ पे गायब हो गई थी, पर जोना पेलुसिडा यहाँ पर अभी भी कायम है, अपनी जगह बनाई हुई है। लेकिन यहाँ हुआ क्या भाई, समसूत्री विभाजन की वजह से ये दो सेल बन गई, ये दो कोशिकीय संरचना बन गई। फिर दो से चार बनी, चार से आठ बनी, ठीक है। अब आठ कहाँ बनी थी, फोर्थ डे पे क्या हुआ भैया कि ये सोलह कोशिकीय बन गई चौथे दिन पे। चौथे दिन के बाद ये आते आते गर्भाशय में जाना शुरू हो गया। हम्म, गर्भाशय में जब जाना शुरू हो गया तो इसने क्या बताई बनाई, बत्तीस कोशिक, बत्तीस कोशिकीय संरचना बनाई इसने, ठीक है, ओके, इसने बना ली, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि भाई इसने ये संरचना बनाई अपने इस तरीके से, यहाँ पर गुहा का निर्माण होना शुरू हो गया, ठीक है। तो गुहा जिसको हम क्या कहते हैं, कैविटी कहते हैं, इसको हमने नाम दिया ब्लास्टोसील। ये जो सेल्स एक तरफ इकट्ठी हो गई थी साइड साइड में, ठीक है, साइड साइड में जो इकट्ठी उनको क्या कहा, पोषकोरक बोला। और जो एक जगह गुच्छा बनाकर बन, आ गई थी इनको क्या बोला हमने, अंतरकोशिकीय समूह बोला। यहाँ तक सभी को क्लियर? चलो इसके बाद अब बात करते हैं, तो सब चौथे दिन तक की हुई कि फोर्थ डे में भाई ऐसा हुआ। अब हमने क्या बोला कि वो एंडोमेट्रियम तक कब पहुंचता है, सात दिन में। तो अभी कितने बचे हैं हमारे पास, ये तो चार है, पांच छह सात, तो अभी इसका मतलब और भी कुछ बाकी है यहाँ पर होना है ना। तो चलो अब बात करते हैं, ठीक है, और देखते हैं कि भाई सात दिन में क्या होता है। यहाँ पे एक स्लाइड हमको क्या होनी पड़ेगी, जोड़नी पड़ेगी। हम्म, ओके, चलो स्लाइड डाल देते हैं इसमें एक और। हम्म, ठीक है, चलो ओके, स्लाइड आ गई है। हम्म, अब देखते हैं कि भाई पांचवें और छठे दिन क्या होता है यहाँ पर। अब पा-, पांचवें और छठे दिन के बाद, ठीक है, अभी हमने क्या बात करी, ये क्या हो जाता है, यहाँ तक छठे दिन तक यहाँ आ गया, चलो वो चौथे दिन तक आया था, यहाँ क्या हुआ, पांचवें और छठे दिन तक यहाँ तक पहुंच गया, ठीक है, अभी भी अपने पास एक बची है, ठीक। अब देखते हैं कि भाई पांचवें छठे दिन के बाद जब सातवां दिन आता है तो क्या होता है। हम यहाँ लिख देते हैं, चलो सेवेंथ डे, ठीक है, सेवेंथ डे में क्या हो रहा है, ठीक। सेवेंथ डे में क्या होता है कि गर्भाशय के अंत में, ठीक है, ये रोपित हो जाता है। गर्भाशय हमने कहाँ बनाया था, देखो एक बार देखो, इस तरीके से संरचना थी ना, है ना, ऐसे थी, ठीक है। इसके अंदर क्या था, एंडोमेट्रियम था, हमने बात करी थी, ठीक है। और ये कहाँ था, ये यहाँ था, ठीक है, जहां निषेचन हुआ था। ये क्या हुआ कि भाई ये यहाँ तक पहुंच गया है, ठीक है। इसने अपने स्ट्रक्चर देखो यहाँ पे बदली है, ये जो है, ठीक है, यहाँ तक पहुंचा। जब ये हुआ तो ये कहाँ था, ये यहाँ था, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा कि भाई ये गर्भाशय में क्या करेगा, इसमें अंत में यहाँ पर रोपित हो जाएगा, यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, रोपित, ठीक है। एंडो और जाके क्या करेगा, एंडोमेट्रियम में सिक्रीशन करेगा एक। अब सिक्रीशन की वजह से क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, एंडोमेट्रियम में, एंडोमेट्रियम यहाँ क्या होगा, एक सिक्रीशन होगा, ठीक है। सिक्रीशन के बाद क्या होगा, यहाँ पर आके जो अपने पास जोना पेल्यूसिडा थी, ठीक है, यहाँ पर जो जोना पेल्यूसिडा थी, जोना पेल्यूसिडा, यहाँ जो थी जोना पेल्यूसिडा, यहाँ पर क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, यहाँ पर खत्म हो जाएगी उस सीक्रीशन के बाद। उसके बाद क्या होगा, इसके बाद जो अंतः कोशिकीय थी, ठीक है, इसके बाद क्या होगा, जो अंतः कोशिकीय कोशिकीय भाग जो था हमारा, ठीक है, वो क्या होगा, वो भाग एंडोमेट्रियम में जाएगा, एंडोमेट्रियम में जाएगा वो भाग हमारा, ठीक है। और एंडोमेट्रियम में इसको जाने कोई जो होता है, जो प्रोसेस होता है, इसको क्या बोलते हैं हम, इस प्रोसेस को अंतर्रोपण, ठीक है, यहाँ पे पहुँचा था ये, यहाँ पे इसके पास जोना पेलुसिडा यहाँ पर मौजूद थी, लेकिन यहाँ पहुँचते ही क्या हुआ, एक सिक्रीशन हुआ, ठीक है, इसके एंडोमेट्रियम के पास पहुँच के एक सिक्रीशन हुआ। उस सिक्रीशन ने क्या किया, जो जोना पेल्यूसिडा थी वो डिस्ट्रॉय हो गई, यहीं पे डिस्ट्रॉय हो गई, और ये क्या हो गया, ये यहाँ आके रोपित हो गया, ये रोपित हो गया, तो इसको हमने क्या बोला, अंतःरोपण, अंतःरोपण बोला, ठीक है। चलो ओके, मुझे पूरी उम्मीद है यहाँ तक बिल्कुल समझ में आ गया होगा आपको, कोई डाउट नहीं रखना इसके बारे में बिल्कुल भी, ठीक है। चलो आगे बढ़े। हाँ, थोड़ी सी मेहनत यार, इतनी मेहनत करते हैं ना तो बोल दिया करो हाँ मैम समझ में आ गया, ये बातचीत करते रहते हो, थोड़ा सा ध्यान लगा लो। हम्म हम्म चलो अब आप देखते हैं, चलो हम कि ये देखो यही स्ट्रक्चर था जो हमने बनाया था कि ये बाहर बाहर क्या है, ये हमने क्या नाम दिया था इसको, ट्रोपो ट्रोफोब्लास्ट है ना, यही बोला था। एक तरफ ये सेल्स इकट्ठी हो गई थी, क्या थी, इंटरनल सेल मास या इनर सेल मास थी, ठीक है। इसको हमने क्या बोला था, पूरे स्ट्रक्चर को ये ब्लास्टोसिस्ट है, और इसके बाहर क्या थी, पैलिसिडिक जोन थी। ओके ठीक है, चलो हाँ अब आते हैं हम विदलन, थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं कि विदलन आखिर क्या था। तो सबसे पहले चलो हम फिर से वही बात करते हैं, हम बनाते हैं अपने मादा का स्ट्रक्चर फिर से। इस तरीके से था, ठीक है, ये स्ट्रक्चर था। हमने क्या बात करी थी यहाँ पर कि युग्मनज बना था, हम्म ये बना था युग्मनज, युग्मनज, ठीक है, ये बात करी थी। फिर हमने क्या देखा था कि भाई दूसरे यहाँ पर क्या बनी थी, यहाँ पे दो कोशिकी है, चार कोशिकी है, आठ कोशिकी है, उसके बाद सोलह कोशिकी है, है ना, सोलह कोशिकी है, यही था। चलो यही था। फिर एंडोमेट्रियम थी, यहाँ पे हमने क्या बात करी थी भाई कि एंडोमेट्रियम है, हम्म इस तरीके से, ये क्या थी हमारी एंडोमेट्रियम, ठीक है, एंडोमेट्रियम थी ये, राइट, ऐसे ही था। हाँ, अब यहाँ पे क्या हुआ था भाई, सेवेंथ डे में अंतःरोपण की क्रिया होगी, ठीक है, जो हमारा क्या होगा, कोरकपुटी, यहाँ पर जो कोरकपुटी होगा वो क्या करेगा, गर्भाशय में क्या करेगा, कोरकपुटी की अगर बात करते हैं, कोरक पुटी, ये क्या करेगा, पुटी जो है कोरकपुटी, ये क्या करेगा, गर्भाशय गर्भाशय में क्या होगा? अंतःरोपित हो जाएगा, ठीक है। गर्भाशय में क्या हुआ? ये अंतःरोपित हो जाता है, ठीक है। अब क्या होगा, जो ट्रोपोब्लास्ट है यहाँ पर, यहाँ पर जो ट्रोपोब्लास्ट है वो क्या करेगा? अंदर जाएगा। हम्म, ये इसके पास यहाँ पहुंच जाएगा क्योंकि इसको तो यहाँ पर रोपित होना है ना, अभी तो ये यहाँ है, हाँ इसको यहाँ जाना है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो ट्रोपोब्लास्ट होता है, ठीक है, ट्रोपो, ट्रोफोब्लास्ट, ये क्या आएगा? अंदर जाएगा इसके, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, जो प्रोजेस्ट्रॉन और एस-, अ, प्रोजेस्ट्रॉन और जो एस्ट्रोजन हार्मोन्स होते हैं, ठीक है, जो प्रोजेस्ट्रॉन और जो, अ, कौन से हार्मोन्स होते हैं, प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन, ये हो गया प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन, ये क्या करेंगे, एंडोमेट्रियम को फिर से बनाने का काम कर देंगे, क्योंकि ये क्या कर गया, इसको यहाँ से ब्रेक कर दिए ये, है ना, इसने ब्रेक करके तभी तो अंदर गया ये, ये यहाँ से क्या हो गई, रप्चर हो गई है, और रप्चर हो गई है तो ये क्या हो गया, अंदर चला गया है, इस तरीके से क्या हो गया, अंदर आ गया है, रोपित हो गया है, है ना, इम्प्लांट हो गया ये यहाँ पर, ठीक है। अब जब ये इम्प्लांट हो गया है तो इसका मतलब ये जो स्ट्रक्चर है ये क्या हो गया है, कट फट गया है। अब ये जो अगर कट फट जाएगा तो क्या होगा, क्या वहां पे जो भ्रूण है वो वहां पे अच्छे तरीके से रह पाएगा? नहीं रह पाएगा। तो उससे बचाने के लिए क्या करेंगे भाई, ये जो प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन है ये क्या करेंगे, ये जो एंडोमेट्रियम थी इसको बनाने का काम करेंगे। फिर से क्या करेंगे, इसको बनाने का काम करेंगे, बनाने का काम करेंगे, ठीक है। अब ये जो कंडीशन है, जब ये यहाँ पर रोपित हो गया है, एंडोमेट्रियम यहाँ पे फिर से बन गई है, तो ये जो कंडीशन है, इस कंडीशन में हम कहेंगे कि ये जो फीमेल है वो क्या है, प्रेग्नेंट है, ठीक है। ये जो फीमेल है यहाँ पर प्रेग्नेंट है, इस कंडीशन को कहेंगे हम, ठीक है, ओके। अब क्या होता है कि पता कैसे चलता है कि भाई जो फीमेल है वो प्रेग्नेंट है, हम्म? कि जो फीमेल है वो प्रेग्नेंट है, कैसे पता लगाओगे आप, हम्म, कैसे पता चला लगाओगे कि फीमेल प्रेग्नेंट है, बताइए। तो उसके लिए क्या होता है, जब हम्म, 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 जब एट्थ डे होता है, इसको मैं इसलिए लिख देती हूँ ताकि आप लोगों को ये चीजें याद रहे। जब एट्थ डे होता है तो ये जो ट्रोपोब्लास्ट है, कहाँ गया हमारा ट्रोपोब्लास्ट, ये, ये जो ट्रोफोब्लास्ट है, इस एट्थ डे में ये ट्रोफोब्लास्ट क्या करता है, ट्रोफोब्लास्ट ये क्या करेगा, एक केमिकल रिलीज करेगा। केमिकल क्या कर दिया, रिलीज कर दिया इसने, ठीक है, रिलीज कर दिया या सिक्रीट कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब कौन सा होता है वो, एचसीजी, एचसीजी नाम का होता है, ठीक है, ये रिलीज करता है ट्रोफोब्लास्ट। क्या होता है कि भाई घर में प्रेगनेंसी टेस्ट कैसे होती है, आजकल सबको मालूम है कि घर में जो है लेडीज प्रेगनेंसी टेस्ट करती है, तो कैसे करती है कि भाई पर्टिकुलर किट्स आती हैं, प्रेगनेंसी किट्स, ठीक है, बहुत सारे नामों की आती हैं। उनसे क्या होता है कि घर में जो है जो यूरिन होता है उसके ऊपर ड्रॉप्स डाल के किट के ऊपर पता करते हैं कि ये जो एचसीजी जो है इसका लेवल हाई है या लो है। हम्म, इसका लेवल अगर हाई हुआ, हाँ, इसका लेवल अगर हाई हुआ तो क्या होगा, यानी कि विमेन प्रेग्नेंट है, और लो हुआ तो मतलब नहीं है, ठीक है। और ये हम कब चेक करते हैं, जो हमारी पीरियड डेट होती है, यानी कि जो मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होता है, जो हमारी पीरियड डेट नेक्स्ट मंथ की आनी होती है, उससे आठ दिन ऊपर हो जाते हैं, ठीक है, उससे आठ दिन ऊपर हो जाते हैं, तो हम ये आसानी से चेक कर सकते हैं घर पे कि भाई ये जो एचसीजी है, ठीक है, ये जो केमिकल है, ये अगर वहां पे हाई होगा तो वहां टू लाइन्स आ जाएंगी, that's mean कि वो लेवल हाई है, ठीक है, यानी कि विमेन प्रेग्नेंट है। अगर वहां पे सिर्फ सिंगल लाइन रही, इसका मतलब कि वहां पे एचसीजी नहीं बना, यानी कि विमेन प्रेग्नेंट नहीं है, इसका लेवल लो है, ठीक है, ओके। तो बेसिकली ये चीज ये है, ठीक है, यहां तक सबको क्लियर? हम्म, चलो चलो इसको देखते हैं एक बार कि जो हमने अभी तक क्लीवेज में पढ़ा है, विदलन में पढ़ा है, वो ये सब है कि भाई जो समसूत्री विभाजन है, ठीक है, यानी विदलन या क्लीवेज जिसको हमने बोला है, कि शुरुआत तब हो जाती है जब युग्मक जो होता है अंडवाहिनी के संकीर्ण पथ, पथ संकीर्ण पथ, हम्म, पथ यानी कि इस से गर्भाशय की ओर बढ़ता है। हमने बात करी थी ना कि गर्भाशय की ओर जाता है, ठीक है। तब ये दो चार आठ सोलह संतति कोशिकाओं जिसे कोरक खंड यानी कि ब्लास्टोमेर कहते हैं, तब ये बनाता है। ये भी हमने बात करी थी। हम्म, ये है तूतक लगातार विभाजित होता रहता है और जैसे जैसे गर्भाशय की ओर बढ़ता है ये क्या होता है, कोरकपुटी के रूप में परिवर्तित हो जाता है। कोरकपुटी भी हमने बात करी कि पूरा स्ट्रक्चर क्या कहलाता है, वो कोरकपुटी कहलाता है, है ना, जिसके अंदर दो कोशिकाएं थी जी, कि एक तो क्या थी कि हमने क्या बात करी थी, इस तरीके से था ना, ये जो बाहर वाली कोशिकाएं ऐसे ऐसे जम जाती हैं और एक ऐसे ऐसे यहाँ जम जाती हैं, ये जो पूरा स्ट्रक्चर था, क्या बात कर रही थी हमने कि एक कोरकपुटी, ठीक है। चलो फिर क्या होता है कि भाई एक कोरकपुटी में कोरकखंड बाहरी परत में व्यवस्थित हो जाते हैं जिसे पोष कोरक यानी कि ट्रोफोब्लास्ट कहते हैं। हमने ये बात करी थी, ट्रोफोब्लास्ट होता है बाहर, ठीक। कोशिकाओं के भीतरी समूह जो पो, पोष कोरक से जुड़े होते हैं उन्हें अंतर कोशिका समूह यानी इनर सेल मास कहते हैं। ये भी हमने वहां बात करी थी डायग्राम में। अब जो पोष कोरक होते हैं तो पोष कोरक स्तर गर्भाशय अंतः स्तर से संलग्न हो जाते हैं, मतलब जाके जो एंडोमेट्रियम होती है वहां जाके चिपक जाता है। हम्म?
संलग्न होने के बाद गर्भाशय कोशिकाएँ तेजी से विभक्त होती हैं, डिवाइड होती रहती हैं और कोरक पुटी को आवृत कर लेती हैं। हम्म, इसके परिणाम स्वरूप कोरक पुटी गर्भाशय में अंतःस्तर स्थापित हो जाता है, ठीक है, एंडोमेट्रियम में वो वहाँ पे लग जाता है, जैसे हमने अभी डायग्राम में बात करी थी। इसे ही अंतःरोपण कहते हैं। बाद में यह सगर्भता का स्वरूप धारण कर लेता है, ठीक है, सगर्भता मतलब प्रेगनेंसी का, करेक्ट, बिल्कुल। चलो देखो यहाँ पे एक वीडियो है, इस वीडियो को ध्यान से देखना, ठीक है, आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा कि मैंने एक्चुअली अब तक क्या पढ़ाया है। हम्म, चलो इस वीडियो को देखो। देखो यहाँ पे अभी एक है, ठीक है, ये युग्मनज है। यहाँ देखो दो सेल्स बन गई है, दो कोशिकीय, चार कोशिकीय बन गई है, यहाँ पे आठ कोशिकीय, यहाँ पे सोलह हो गई हैं, यहाँ थर्टी टू हो गई हैं। हम्म, ये देखो इस तरीके से ये आ गया है, एंडोमेट्रियम में आ गया है। देखो एंडोमेट्रियम में आ गया है, एक ही बाहर वाली एक पूरी कोशिका है ये, है ना, बात करी थी हमने, ट्रोफोब्लास्ट है बाहर ये, और अंदर है ये इनर सेल मास, दो हो गए ना, ये अंदर हो गया है और ये बाहर हो गया है, यही बात करी थी हमने, यही है देखो बिल्कुल, देखो इस तरीके से, ओके, जिसको हमने ब्लास्टोसिस्ट बोला था, ठीक है, ये ब्लास्टोसिस्ट होता है जो कि अब पांच से छह दिन बाद फर्टिलाइजेशन के। देखो इस तरीके से ये संरचना बनती हुई कहाँ, एंडोमेट्रियम में देखो जाके लग गई है, ठीक है, एंडोमेट्रियम में जाके लग गई है। देखो उससे क्या हुआ है, ये एक भ्रूण डेवलप हो गया है, है ना। अच्छा था ना, आया समझ में सबको? फिर से देखना एक बार, चलो एक बार फिर से देखते हैं। ये देखो ये सिंगल है अभी, दो कोशिकीय हुआ, चार कोशिकीय हुआ, आठ कोशिकीय हुआ, सोलह हो गया, बत्तीस हो गया। फिर इस तरीके से देखो ये कहाँ पहुँच गया, अब एंडोमेट्रियम में पहुँच गया है। और इस तरीके से संरचना बनी जिसके बारे में हमने बात करी थी कि दो तरीके की कोशिकाएँ विभक्त हो जाती हैं भाई, एक पूरे बाहर और एक अंदर गुच्छे रूप में बन जाती है, ठीक है। कितना खूबसूरत है देखो, ये सब एक मादा के शरीर में होता है, देख रहे हो आप। हाँ, ये एंडोमेट्रियम देखो, ये एंडोमेट्रियम में जाके लग गया, ठीक है। ये क्या कर रहा है, एंडोमेट्रियम में जाएगा। देखो यहाँ पे ये एंडोमेट्रियम है, जोना पेलुसिडा देखो ऊपर चली गई थी, ठीक है, और ये क्या हो गया, पूरा एक एम्ब्रियो बन गया है। ओके, देखो किस तरीके से। ओके चलो यहाँ तक सबको क्लियर। ओके, तो हमने क्या देखा था भाई, ये इस तरीके से एक स्ट्रक्चर था, ठीक है, इसको हमने क्या बोला था? ट्रोफोब्लास्ट बोला था। साथ साथ नाम लिखते चलते हैं। ये क्या है हमारा? ट्रोफोब्लास्ट, ट्रोफोब्लास्ट। ठीक है, अब इसके अंदर हमने क्या देखा था? एक गुच्छानुमा संरचना थी, स्ट्रक्चर था। ठीक है, जो क्या था हमारा? गुच्छानुमा जो थी, इस तरीके से ये स्ट्रक्चर था ना, ये क्या था? इनर सेल मास था, है ना। ये क्या था? Inner cell mass, inner cell mass. ठीक है, ये था, करेक्ट, ओके। अब जब संभरता के बाद ये जो सेल्स होती हैं ये फिर से क्या होती है? डिवाइड होती हैं। ठीक है, ये सेल्स फिर से डिवाइड हो जाएँगी और क्या करेंगी ये? ये सेल्स फिर से डिवाइड हो जाएँगी, यानी कि विभाजित होंगी और अलग-अलग स्ट्रक्चर बनाती हैं। हम्म, और क्या करेंगी? अलग-अलग स्ट्रक्चर बना लेंगी ये विभाजित होकर। ठीक है, चलो देखते हैं। अब जो ट्रोफोब्लास्ट है, हम ट्रोफोब्लास्ट की बात अगर करते हैं तो ये जो ट्रोफोब्लास्ट है ना, ये दो में डिवाइड हो जाता है। हम्म, ये दो में डिवाइड हो रहा है ट्रोफोब्लास्ट। फर्स्ट को हमने क्या बोला भाई? दूसरा साइटो ट्रोफोब्लास्ट, साइटो ट्रोफोब्लास्ट। ठीक है, पहली ये रही। हम्म, दूसरी क्या थी भाई? सिनसाइशियो ट्रोफोब्लास्ट, दूसरा ये रहा। ठीक है, तो ये दो में क्या होती है? डिवाइड हो जाती है, विभाजित हो जाती है। ठीक है, ये कोशिका जो होती है कौन सी? ये हमारी ट्रोफोब्लास्ट। ये आगे चल के विभाजित होती है, मतलब डिवाइड होती है, और इन दो में ये डिवाइड हो जाती है। ठीक, चलो ठीक है, देखते हैं ये क्या स्ट्रक्चर बनाते हैं। ये जब विभाजित हुई तो इसने क्या बनाया भाई? इस तरीके से एक स्ट्रक्चर बनाया। ठीक है, ओके। अब ये जो बाहर वाला स्ट्रक्चर था, हम्म, ये वाला स्ट्रक्चर क्या कहलाएगा हमारा? हम्म, क्या कहलाएगा ये वाला? ये कहलाएगा हमारा जो फर्स्ट लेयर है, साइटो, साइटोट्रोफोब्लास्ट, साइटोट्रोफोब्लास्ट। ठीक है, अब क्या होता है, इसी के बाहर एक और लेयर होती है। ये जो ट्रोफोब्लास्ट होता है इसके बाहर एक और लेयर होती है। कौन से कलर से उठाएँ? रेड उठा लेते हैं, चलो। हम्म, इस तरीके से। अच्छा, रेड नहीं उठाते, रुको, हम यहाँ पे ग्रीन उठाते हैं।
इस तरीके से ये बाहर एक लेयर होती है इसके, ठीक है। अब ये जो ट्रोफोब्लास्ट जो डिवाइड हुई थी, ये तो किसमें डिवाइड हुई थी, हमने क्या बोला कि भाई एक तो साइटोट्रोफोब्लास्ट में और सिंसाइटो ट्रोफोब्लास्ट में। तो पहली वाली तो ये हो गई, ये जो ग्रीन वाली लेयर है, इस ये कौन सी हमारी दूसरी लेयर है, यानी कि सिंसाइशियो ट्रोफोब्लास्ट, ठीक है, ये हो गया। ओके, अब ये तो ये बाहर वाले स्ट्रक्चर की हमने बात करी, ये जो अंदर वाला ये वाला स्ट्रक्चर है गुच्छानुमा, ये क्या होगा, ये भी ऐसी करेगा, बिल्कुल इसी तरीके से ये भी अलग-अलग कोशिका बनाएगा, ठीक है। चलो इसको बनाते हैं। ये क्या करेगा कि भाई एक तो इस तरीके से कोशिका ये बना लेगा, ठीक, और एक इसी के पीछे एक और सेल होगी, ठीक है, इसके पीछे एक, एक और सेल होगी, ठीक है ना, ये इसके पीछे एक और सेल हो गई। अब क्या होता है, जो आगे वाली है ब्लू वाली जो है, ठीक है, ये जो ब्लू वाली है इसका क्या नाम है, एपीब्लास्ट, ठीक है, इसका नाम क्या है, एपीब्लास्ट। और ये जो इसके पीछे दूसरी वाली है, येलो वाली है, इसका नाम क्या है, हाइपोब्लास्ट, ठीक है। ये जो हमारा इनर सेल मास था ये इन दोनों में डिवाइड हुआ, और ये जो हमारा ट्रोफोब्लास्ट था वो इन दोनों में डिवाइड हुआ। यहाँ तक क्लियर सबको, है ना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम यहाँ पे क्या देखेंगे भाई कि जो भ्रूण होता है, जो एम्ब्रियो होता है, वो अपनी लेयर्स को, अलग-अलग लेयर्स को कैसे बनाता है, कैसे यहाँ पर उसका निर्माण होता है, तो हम अब वो बात करेंगे। हम्म, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। हमने क्या बात करी की थी, करी थी जो सेवेंथ डे होता है, ठीक है, सेवेंथ डे में क्या, डे में क्या होता है, जो भ्रूण होता है वो गर्भाशय में पहुँच जाता है, ये बात करी थी हमने, है ना। जो सेवेंथ डे होता है वहाँ पे जो एम्ब्रियो होता है वो यूट्रस में पहुँच जाता है। एट्थ डे में क्या होता है, जो ट्रोफोब्लास्ट होता है, ये वाली जो लेयर होती है, हम्म, ये वाली जो लेयर होती है, ठीक है, ट्रोफोब्लास्ट क्या करता है, ये दोनों लेयर ट्रोफोब्लास्ट की, ये भी लेयर और ये भी लेयर, ये क्या करती है, ये जो सेल्स होती है एक हार्मोन सिक्रीट करती हैं। हम्म, आठवें दिन ये एक हार्मोन सिक्रीट करती है, ठीक है, कौन सा, एचसीजी, जिसके बारे में बताया था कि भाई पता चलता है कि हाँ एक जो विमेन है वो क्या है, प्रेग्नेंट है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर, चलो ठीक है। अब क्या होता है यहाँ पर, हम्म, यहाँ पर क्या होता है, एक, अम, <laughs> उत्कीय, हाँ, एक उत्कीय क्या होता है, संबंध बनता है जो भ्रूण होता है उसके बीच में और मादा के बीच, मतलब जो उसकी मदर है, ठीक है, एम्ब्रियो और मदर के बीच में एक रिलेशनशिप बनती है, ठीक, किसकी, टिश्यूज की रिलेशनशिप बनती है, ठीक है। तो वो हम कैसे दिखा सकते हैं भाई, लो इस तरीके से दिखा दी हमने। ये क्या बन रहा है, रिलेशनशिप है इनके बीच में, मदर और एम्ब्रियो के बीच में, ठीक है, इस तरीके से हो गई। और ये क्या होता है, ये रक्त वाहिनी होती है जो किससे जुड़ी हुई होती है, मदर की बॉडी से जुड़ी हुई होती है, ठीक है, रक्त वाहिनियां, ठीक है। तो ये क्या है, रक्त वाहिनी, रक्त वाहिनी, ठीक है, जिनको हम क्या कहते हैं, अपरा कहते हैं, यानी कि प्लेसेंटा बोलते हैं इसको, ठीक है, अपरा यानी कि प्लेसेंटा। और ये क्या होती है, ये उत्कीय क्या होता है, संबंध होता है, टिश्यूज से बनी हुई होती है, ठीक है। ओके, यहां तक सबको क्लियर है ना? उफ, ठीक है, चलो क्लियर है तो आगे बढ़े। हम्म, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। और, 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 और क्या होता है इसमें, हम्म, चलो आगे देखते हैं। चलो इसके बारे में बात करते हैं कि भाई जो अभी हमने देखा है ना, जो स्ट्रक्चर हमने बनाया था ये उसके बारे में, ठीक है। चलो ये बोल रहा है भाई कि भ्रूण के अंतर अंतरोपण के बाद पोष कोरक पर उंगली जैसी संरचनाएं होती हैं, ठीक है। उंगली जैसी जो संरचनाएं थी उन्हें क्या बोला हमने, जरायु अंकुरक, ठीक है, जो ऐसे ऐसे करके थी ना संरचना, ये इस तरीके से थी, ये जो थी संरचना ये क्या है, जरायु अंकुरक होती हैं। हम्म, ये जरायु अंकुरक क्या करता है भाई, गर्भ, ये गर्भाशय के ऊतक होते हैं, बताया था है ना, और मातृ रक्त से आच्छादित होते हैं, और इसके अंदर क्या होती है, ब्लड होता है, ठीक है, रक्त वाहिनियां बोला था हमने, हम्म, ठीक है। अब जरायु अंकुरक गर्भाशय ऊतक एक दूसरे के साथ अंतरागुलीयुक्त हो जाते हैं, मतलब आपस में गुमड़ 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 हो जाते हैं, ठीक है। और संयुक्त रूप से परिवर्धनशील भ्रूण, ठीक है, और मातृ शरीर के साथ एक संरचनात्मक, ठीक है, यानी कि स्ट्रक्चरल और क्रियात्मक, यानी कि जो प्रोसेस हो रहे हैं वहां पे, इकाई को गठित करते हैं, मतलब कि बनाते हैं, ठीक है, जिनको आप अपरा कहते हो, यानी कि प्लेसेंटा होता है वो, ठीक है। बच्चा किसमें होता है, प्लेसेंटा के अंदर ही तो होता है ना, तो ये अपरा क्या है, वही प्लेसेंटा है, हम्म, ठीक है, ओके। ये देखो इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से प्लेसेंटा है ये, ठीक है। देखो क्या दिख रहा है, ये वाहिनियों सहित नाभि रज्जु, ठीक, ये क्या है, भ्रूण, ओके, और अपरा रसाकुर यहाँ पे ये जो है इस तरीके से, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं।
अब आता है अपरा के कार्य कि भाई ये जो है इसका बेसिकली क्या काम है अपरा का, ठीक है, प्लेसेंटा का। तो भ्रूण को ऑक्सीजन देना, है ना, कि जो बच्चा है उसको ऑक्सीजन कैसे मिलेगी, इसी प्लेसेंटा के थ्रू मिलेगी। पोषण देना, ठीक है, यानी कि उसको न्यूट्रिशन भी तो चाहिए भाई आगे बढ़ने के लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए, तो वो सब किससे मिलेगा, प्लेसेंटा से मिलेगा। हम्म, इसकी क्या आपूर्ति एवं कार्बन डाइऑक्साइड तथा भ्रूण द्वारा उत्पन्न उत्सर्जी अवशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने का काम करती है। मतलब ये एक बच्चे को क्या दे रही है, पोषण भी दे रही है और ऑक्सीजन भी दे रही है। इसके साथ साथ अगर बच्चा क्या अंदर जो उसके अवशिष्ट पदार्थ हैं, ठीक है, जो अपनी बॉडी से वो रिलीज कर रहा है, ठीक है, उसके साथ साथ जो कार्बन डाइऑक्साइड वो छोड़ रहा है, हम्म, वो भी क्या कर रही है, बॉडी से बाहर निकाल रही है। मतलब एक तरफ तो ऑक्सीजन अंदर लेकर आ रही है, दूसरी तरफ वही कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल रही है, ठीक है। अपरा एक नाभि रज्जु, यानी कि जिसको हम एम्बिकल कॉर्ड के नाम से जानते हैं, द्वारा भ्रूण से जुड़ा, जुड़ा हुआ होता है, ठीक है, जो भ्रूण तक सभी आवश्यकता पदार्थ, जो आवश्यकता वाले पदार्थ होते हैं उनको अंदर लाने तथा बाहर ले जाने का काम में मदद करता है, ठीक है। क्या मदद करता है, एम्बिकल कॉर्ड जो होती है। कभी सुना है, कहते हैं ना कि जब कोई बच्चा होता है तो कभी-कभी बोलते हैं डॉक्टर कि नहीं भाई इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा, उस लेडी का पर्टिकुलर, कि क्यों करना है कि भाई ये जो नाल है, ठीक है, कहाँ चली गई ये, ये जो नाल है, यानी कि एम्बिकल कॉर्ड है, बच्चे के गले में फंस गई है, ऐसे हम बहुत बार सुनते हैं। तो ये वही एम्बिकल कॉर्ड होती है जो बच्चे जो उसमें फंस जाता है, तो क्या बोलता है डॉक्टर कि बच्चा फंस गया इसमें, तो ऑपरेशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो एम्बिकल कॉर्ड होती है उसी की वजह से, हम्म, जब तक ये नॉर्मल रहती है तब तक चांसेस होते हैं नॉर्मल डिलीवरी के। अगर ये गले में फंस जाती है या कुछ भी हो जाता है तो वहां पे डॉक्टर ऑपरेट करने की सलाह दे देते हैं, ठीक है। तो यही वो एम्बिकल कॉर्ड है तो बच्चे को पोषक तत्व वगैरह एक्सेट्रा एक्सेट्रा उसको दे रहे हैं, और जो उसके वेस्ट वेस्ट जो मटेरियल है उसको क्या कर रहे हैं, बाहर ले जा रहे हैं, ठीक है, इसी के थ्रू होती है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अपरा अंततः स्रावी ऊतकों का भी कार्य करता है। अनेकों हार्मोन जैसे कि मानव जरायु गोनेडोट्रोपिन, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन, यानी कि एचसीजी। एचसीजी के बारे में हमने बात करी थी कि जब कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है तो क्या होता है, ये एचसीजी का लेवल क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, हम्म, जिससे हमें पता चलता है जो प्रेगनेंसी किट आती है तो उस किट में क्या होता है, जब यूरिन के ड्रॉप्स डाले जाते हैं तो दो लाइंस आती हैं। अगर सिंगल लाइन आ रही है तो मतलब लेडी प्रेग्नेंट नहीं है या रिजल्ट इसका क्या है, खराब हो गया है, ठीक। और अगर लेडी प्रेग्नेंट होती है तो वहां पर इस तरीके से दो लाइंस आ जाती हैं, तो वो दूसरी लाइन जो आती है वो किसकी वजह से आती है, इसी एचसीजी की वजह से आती है। अगर ये बॉडी में लेवल अपने नॉर्मल जो उसकी क्वांटिटी होती है उससे बढ़ जाता है, ठीक है। चलो ठीक है, एचसीजी हो गया, मानव अपरा लैक्टोजन हो गया, हम्म, एस्ट्रोजन हो गया, प्रोजेस्ट्रोजन हो जाता है, ठीक है, और भी एक्सेट्रा एक्सेट्रा वहाँ पे क्या होते हैं, हार्मोन्स रिलीज होते हैं प्रेगनेंसी के टाइम पर। संभरता के उत्तर, उत्तराधिकारी अवधि में अंडाशय द्वारा रिलैक्सिन नामक एक हार्मोन भी सिक्रीट होता है, रिलैक्सिन नामक का, ठीक है। हमें ये याद रखना चाहिए कि H C G, H P L और रिलैक्सिन एक फीमेल में केवल संगभरता यानी कि जब वो प्रेग्नेंट होती है उसी स्थिति में ही उत्पादित होते हैं। ये हमारी बॉडी में तभी आएँगे जब हम प्रेग्नेंट होंगे। अगर कोई लेडी प्रेग्नेंट नहीं है तो उसकी बॉडी में तीनों हार्मोन्स नहीं होंगे, ठीक है, अपने लेवल से नीचे हो जाते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा दूसरे हार्मोन्स भी होते हैं वहाँ पर जब एक लेडी प्रेग्नेंट होती है, कौन से भाई, एस्ट्रोजन हो गया, प्रोजेस्ट्रॉन हो जाता है, कॉर्टिसोल हो जाता है, ठीक है, थायरोक्सिन हो जाता है। इन सभी, जब कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है ना तो ये सारे हार्मोन्स क्या करते हैं, हाई हो जाते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है तो उसको ये शिकायत हो जाती है कि भाई उसको थायराइड की प्रॉब्लम हो गई है, किसी किसी का शुगर लेवल बहुत ज्यादा हाई हो जाता है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है इन हार्मोन्स पे कि कौन सा ज्यादा सिक्रीट हो गया है। हम्म, होते सभी हैं लेकिन कौन ज्यादा हो गया है तो दिक्कतें वहाँ आती हैं बॉडी में, ठीक है। ओके चलो, मात्रा संगभरता के दौरान माता के रक्त में कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है, जितनी मतलब बॉडी में है ना उससे बहुत गुना ज्यादा बढ़ जाती है, तभी तो वो शो होगा, ठीक है। अगर बॉडी हल्की फुल्की गर्म होगी तो पता नहीं चलेगा ना कि बुखार है। हम्म हम्म इन हार्मोन्स के उत्पादन में बढ़ोतरी होना भी भ्रूण वृद्धि, माता की उपापचयी उपापचयी क्रियाओं में परिवर्तनों तथा संगभरता को बनाए रखने के लिए जरूरी होता है। ये जो हार्मोन्स होता है इनका बढ़ना जरूरी है, ठीक है, एक प्रेगनेंसी को गुड प्रेगनेंसी बनाने के लिए। अगर ये हार्मोन सिक्रीट नहीं होंगे तो प्रेगनेंसी अच्छी कैसे होगी? जो होने वाला बच्चा है उसको वो चीजें कैसे मिलेंगी जो एक फीमेल की बॉडी में है? हम्म, जो बच्चा होता है वो क्या करता है, अपनी माँ के शरीर से ही तो उसको पोषण मिलता है ना, हर एक चीज वो उससे ले रहा है। जब ये चीजें वहाँ पे अपना लेवल नहीं बढ़ाएँगी तो क्या होगा, बच्चा कमजोर पैदा होगा, या हो सकता है कि उसमें कमी पैदा हो जाए, कोई कमी के साथ वो बच्चा पैदा हो जाए अगर ये जो हार्मोन्स है ये रिलीज नहीं होंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके चलो इससे पहले एक चीज और देखते हैं, अपरा के बारे में ही पढ़ते हैं। चलो कि जो अपरा है, हम्म अपरा, अच्छा एक काम करते हैं, हम्म, यहाँ लेकर आते हैं इसको, ठीक है, ओके। अब देखते हैं, चलो अब बात करते हैं हम अपरा की, यानी कि प्लेसेंटा, ठीक है। अब अपरा क्या करता है, हमने क्या बात करी, हार्मोन्स रिलीज करता है, ठीक है। ये क्या रिलीज कर रहा है, हार्मोन्स, ठीक है, इसने हार्मोन्स रिलीज करे, ठीक है। सबसे पहला कौन सा इसने हार्मोन रिलीज किया भाई, एचसीजी की बात करते हैं हम। सबसे पहले इसने एचसीजी रिलीज किया। क्या होता है HCG? Human chorionic, human chorionic hormone, ठीक है, ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिक, गोनाडोट्रोपिन हार्मोन ये रिलीज करता है, ठीक है, हार्मोन, ठीक है, ये रिलीज किया एचसीजी इसने रिलीज किया। इसके बाद कौन सा रिलीज करता है, एक और होता है वहां पे, ठीक है। इसके बाद हमने बात करी थी एचपीएल, है ना, ह्यूमन अपरा, इस ऐसी कुछ बात करी थी हमने, याद है आपको? हाँ, क्या था वो? वो था ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन, ठीक है। प्लेसेंटल की जगह हमने क्या पढ़ा था अभी पीछे, अपरा पढ़ा था, है ना। हम्म, ठीक है, चलो ये हो गया। अब ये जो एचपीएल है ये क्या होता है, ये जो एचपीएल होता है ये किस में जाता है, स्तन ग्रंथि में जाता है, ठीक है। ये कहाँ गया, स्तन ग्रंथि यानी कि मेमोरी ग्लैंड में गया, मेमोरी ग्लैंड। ये कहाँ जाता है, मेमोरी ग्लैंड में जाता है। क्यों जाता है? अगर ये मेमोरी ग्लैंड में जाएगा तभी तो वहां पे मिल्क का सिक्रीशन होगा, है ना। जब बच्चा बाहर आएगा तो उसको जो है मिल्क चाहिए ना अपने पोषण के लिए, क्योंकि क्या कहते हैं कि भाई जब तक बच्चा छह महीने का नहीं होता है उसको सिर्फ एक माँ का दूध ही चाहिए होता है। किस लिए? क्योंकि उसमें प्रोटीन होता है, न्यूट्रिशन होता है, एक बच्चे के दिमाग के विकास के लिए बहुत जरूरी होता है। तो वो कैसे होगा? वो इसी हार्मोन की वजह से होगा। तो इसीलिए इस हार्मोन का स्तन ग्रंथियों में जाना बहुत जरूरी है। और इसी की वजह से जब वहां पर जो स्तन होते हैं उनमें क्या होता है, उनका जो साइज होता है, जो ब्रेस्ट होती है वो क्या होती है, बढ़ जाती है, ठीक है। क्या होता है, आकार बढ़ जाता है, ठीक है, साइज जो होता है बढ़ जाता है।
ठीक है, चलो ये हो गया। ओके, अब क्या, अब भाई हम जानते हैं कि जो मादा के शरीर में उपस्थित हार्मोन्स होते हैं, अगर हम बात करें कि भाई जो मादा है, ठीक है, उसके शरीर में क्या है, उसके शरीर में हार्मोन्स हैं, ठीक है, ये जो हार्मोन्स है इनका जो स्तर है यानी कि जो लेवल है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, इनमें वृद्धि हो जाएगी। हम्म, अब ये चीजें हमें मालूम है, तो ये क्या होंगे, हार्मोन इंक्रीज हो जाएँगे। इन हार्मोन के बाद और भी हार्मोन्स होते हैं, कौन से हार्मोन होते हैं चलो वो भी देख लेते हैं। आ, कौन से हार्मोन हो गए भाई, एस्ट्रोजन हो गया, ठीक है, और कौन सा हो गया, प्रोजेस्ट्रॉन हो जाएगा, प्रोजेस्ट्रॉन, ठीक है। इनके अलावा कौन से हैं, प्रोलैक्टिन है, थायराइड है, ठीक है, ये सब क्या है, ये सारे के सारे अपना लेवल इंक्रीज कर लेते हैं, ठीक है, जब विमेन क्या होती है, प्रेग्नेंट होती है, ठीक है, तो ये सारे हार्मोन्स क्या हो जाएँगे, इंक्रीज हो जाएँगे। हम्म, और ये सब इंक्रीज होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, ठीक है, चलो यहाँ तक सभी को क्लियर, चलो ठीक है। अब हम देखते हैं कि भाई जो भ्रूण होता है उसके शरीर में क्या-क्या चेंजेस आते हैं, जो एम्ब्रियो के अंदर क्या-क्या बदलाव आ रहे हैं, और वहाँ हम वो हम कहाँ देखेंगे, हम देखेंगे गैस्ट्रुलेशन में देखेंगे उसको, ठीक है। चलो बात करते हैं गैस्ट्रुलेशन की। तो गैस्ट्रुलेशन क्या होता है बेसिकली, हम्म, किसे कहते हैं, जो भ्रूण में परिवर्धन होता है, किसे बोलेंगे, भ्रूण यानी कि एम्ब्रियो, इसमें क्या हो रहा है, परिवर्धन, ठीक है, बदलाव, ठीक है, उसे क्या बोलेंगे हम, गैस्ट्रुलेशन बोलेंगे, ठीक, बिल्कुल। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमने क्या बात करी थी कि भाई ये क्या था हमारा, ट्रोफोब्लास्ट था, है ना, ट्रोफोब्लास्ट था ये, और इसके अंदर क्या था, ये था हमारा ट्रोफोब्लास्ट, ट्रोफोब्लास्ट, और इसके अंदर क्या थी, इनर सेल मास, ठीक है, इसके अंदर क्या थी, इनर सेल मास थी। लो उसको दूसरे कलर से दिखा देते हैं फिर से हम, ये रही, ठीक, चलो ये हो गया। अब क्या होता है, हमने बात करी थी कि ये दो परतों ने क्या होती है, यहाँ पर जो आ, दो परतें होती हैं, कौन सी, क्रॉनिक, ठीक है, वो बनाई थी यहाँ पर, ठीक है, दो परत, ठीक है, दो परतों का यहाँ पे क्या हुआ था, निर्माण हुआ था, यही बात करी थी हमने, ठीक है ना, यही बात करी थी कि यहाँ दो परतों का निर्माण हुआ था। फिर क्या होता है भाई कि ये क्या करता है, अगर हम बात करें इसकी, क्या उन क्या करता है, ये जो इनर मास होता है, ये जो होता है, ठीक है, इसको चलो हम बाहर लेकर आते हैं, इसको हम बाहर लेकर आते हैं, ठीक है, रेड कलर से बनाया ना, लो हम इसको बाहर लेकर आ गए इस तरीके से, गुचड़ मुचड़ गुचड़ मुचड़ ये गुच्छा बन गया है, ठीक है, इसको हम बाहर लेकर आ गए, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर सेल डिवीजन होता है, यहाँ क्या हो गया अपना सेल डिवीजन हो गया, यानी कि जो कोशिकाएं हैं, ठीक है, वो उनमें क्या हो रहा है, विभाजन हो रहा है कोशिकाओं में, ठीक है, सेल डिवीजन हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब जब सेल डिवीजन हुआ है तो इसका अगला स्ट्रक्चर क्या आएगा, हम्म, इसको हटा के यहाँ लिख देते हैं ताकि हमारे स्ट्रक्चर में ये परेशानी ना करे। परिवर्धन, तुम यहाँ आ जाओ, ठीक है ना। चलो, इसको हमने क्या बोला था कि ये दो, ये भी क्या करता है, दो सेल्स बना लेता है, दो कोशिका बना लेता है, ठीक है। तो कैसी कोशिका बनाता है भाई, एक तो इसने बनाई इस तरीके की कोशिका, है ना। अब इसके पीछे ही एक और कोशिका बनाता है ये इस तरीके से, ठीक है, ओके। अब इसके अंदर क्या होता है, इस तरीके से एक संरचना होती है, है ना, ऐसी होती है, ठीक है। अब इनके चलो नाम लिख लेते हैं। हमें क्या मालूम था भाई, ये क्या होता है, हाइपोब्लास्ट होता है, हाइपोब्लास्ट, ठीक है। ये क्या था, एपीब्लास्ट, ठीक है। अब ये वाली जो स्ट्रक्चर होता है ना, नीचे वाली जो डंडी जैसी स्ट्रक्चर होती है, इसको क्या बोलेंगे हम, प्रिमिटिव स्ट्रिक, ठीक है, प्रिमिटिव स्ट्रिक बोलेंगे इसको। और ये जो ऊपर ये बॉल सा स्ट्रक्चर है, इसको क्या बोलेंगे हम, प्रिमिटिव नोड्स, ठीक है। ये क्या हुआ, प्रिमिटिव नोड्स हो गया, ये प्रिमिटिव स्ट्रिक हो गया, ये एपीब्लास्ट हो गया और ये हाइपोब्लास्ट हो गया। ये क्या है, ये ये वाली इनर मास सेल जो है ना, ठीक है, इनर सेल मास, ये इस तरीके से बढ़ जाती है, ठीक है। अब यहाँ क्या होता है, जो एपीब्लास्ट है ना, यहाँ पर क्या होता है, एपीब्लास्ट में ये जो है, कहाँ गया एपीब्लास्ट, ये रहा, ये जो एपीब्लास्ट है, यहाँ पर क्या होगा, इस, इसकी जो सेल्स हैं वो क्या करेंगी, ये जो नोड होता है, ठीक है, ये जो नोड होता है, इससे होते हुए लेयर बनाना शुरू करती है, इससे होते हुए लेयर बनाना शुरू करती है, ठीक है। कौन सी लेयर बनाता है ये एपीब्लास्ट, हम्म, देखें, चलो चलो, ओके, चलो देख लेते हैं एपीब्लास्ट को। अगर हम बात एपीब्लास्ट की करते हैं, एपीब्लास्ट की बात कर रहे हैं हम, तो ये क्या बना रहा है? इस तरीके से तीन लेयर बनाएगा, ठीक है। कौन कौन सी तीन लेयर बनाई इसने जी? इसने बनाई सबसे बाहर बाह्य त्वचा, बाह्य त्वचा, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला? एक्सो एक्टो, एक्टोडर्म, एक्टोडर्म, ठीक है, इसने एक्टोडर्म बनाई एक। पढ़ाई पे ध्यान दे लो यार थोड़ा सा, इधर उधर इधर उधर बातें करने से कुछ नहीं मिलेगा। अभी टाइम वेस्ट कर दोगे ना तो कल को टाइम जो है तुम्हें वेस्ट कर देगा। यही वो टाइम है जब पढ़ाई पे ध्यान लगा लो, थोड़ा सा ध्यान लगा लो, चैटिंग छोड़ दो, यहाँ देख लो, ठीक है। तो ठीक है, अब सबसे पहले ये कौन सी लेयर बनाएगा? सबसे पहले ये बाह्य त्वचा बनाता है, एक्टोडर्म बनाता है, ठीक है। उसके बाद ये कौन सी लेयर बनाता है? उसके बाद ये बनाता है अंतः त्वचा, ठीक है। दूसरे नंबर पे क्या बनी? अंतः त्वचा, जिसको हम क्या कहते हैं? एंडोडर्म बोलते हैं, एंडोडर्म। पहले नंबर पे ये बनी, दूसरे नंबर पे ये बनी। ये दोनों लेयर जब बन जाती हैं उसके बाद क्या होता है, फिर ये बीच वाली आती है। बीच वाली कौन सी होती है? मध्य त्वचा, ठीक है, यानी कि मीजोडर्म, ठीक है। ये तीसरे नंबर पे बनती है। सबसे पहले बाह्य त्वचा बनेगी, फिर अंतः त्वचा बनेगी, फिर ये मध्य त्वचा बनेगी। इस चीज को ध्यान रखना कि ये वाली जो होती है लास्ट में बनती है, जबकि होती बीच में है, हम्म, होती बीच में है लेकिन बनती लास्ट में है। करेक्ट, बिल्कुल ठीक है, ओके। चलो अब इनका थोड़ा सा काम देख लेते हैं कि भाई ये जब बन रही है तो काम भी तो कुछ कर रही होंगी ना, फालतू में तो बनेंगी नहीं, हम्म ठीक है। अगर हम जो बाह्य त्वचा होती है इसकी बात करते हैं तो ये क्या करता है, जो भ्रूण होता है ना, हम्म, ये भ्रूण का तंत्रिका ऊतक बनाती है, ठीक है। तंत्रिका ऊतक बनाने का काम कौन कर रही है? ये बाह्य त्वचा कर रही है, ठीक है, क्लियर, ठीक है। अब अगर हम मध्य त्वचा की बात करते हैं तो ये जो मध्य त्वचा होती है ये क्या काम करती है? ये बनाती है संयोजी ऊतक, हम्म, भ्रूण में संयोजी ऊतक का निर्माण करती है, ठीक है। और इसके साथ साथ किसका? पेशीय ऊतक का भी निर्माण करेगी, पेशीय ऊतक, ठीक है। ये जो मध्य त्वचा हो गई, ये क्या करेगी? पेशीय ऊतक और संयोजी ऊतक बनाने का काम करेगी। अब बच गई भाई हमारी अंतः त्वचा, ठीक है। ये क्या काम करती है? तो भाई जी ये क्या करेगी? उपकला, उपकला ऊतक का निर्माण करती है, ठीक है। उपकला ऊतक का निर्माण करती है ये, करेक्ट, बिल्कुल ठीक है। अब जी तीनों जो है ये बन गई हैं, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म बन गई है हमारी। अब इसका मतलब ये है कि भाई जो भ्रूण के विकास का, भ्रूण के विकास की जो क्रिया है वो इन सबसे मिलके हो रही है। हम्म, भ्रूण के विकास की जो क्रिया है वो इन सबसे मिलके हो रही है, जिसको क्या कहेंगे हम? जिसको कहेंगे भ्रूणीय परत, ठीक है। तो ये तीनों मिलके क्या कहलाएंगी? भ्रूणीय परत कहलाएंगी। क्लियर है यहां तक? किसी को कोई डाउट है? हाँ नहीं है ना? होना भी नहीं चाहिए। बहुत ही सिंपल से साधारण से शब्दों में बताया जा रहा है, तो इन शब्दों को ध्यान पूर्वक सुन लो, ध्यान से सुन लो, अपने यहाँ दिमाग में बैठा लो। ऐसा नहीं यहाँ से सुनो और यहाँ से निकाल दो, बिल्कुल नहीं करना ऐसा। हम्म, ये सुनना है और अपने कानों के बीच में रखना है, ठीक है, बिल्कुल स्ट्रेट। कभी देखा है जो घोड़े होते हैं उनका क्या होता है, यहाँ पे इस तरीके से लगा हुआ होता है, क्यों लगाते हैं? ताकि उनका ध्यान इधर उधर ना भटके, है ना, इसलिए लगाते हैं ना। तो बिल्कुल वैसे ही क्या करना है आपको, अपना ध्यान बिल्कुल स्ट्रेट रखना है, इधर उधर नहीं भटकाना है, इस पे कॉन्सेंट्रेट करना है। क्यों? क्योंकि आप क्या कर रहे हो, नीट की प्रिपरेशन कर रहे हो ना ट्वेल्थ के साथ साथ। हम्म, अगर आप यहीं पे चीजें नहीं सीखोगे तो क्या करोगे आगे, कुछ नहीं कर पाओगे। तो जो ज्ञान मिल रहा है उसको ले लो। हम्म, अच्छी चीजें जहां से भी मिले उन्हें क्या करना चाहिए, ले लेना चाहिए, गलत चीजें भगा देनी चाहिए। तो यहाँ ध्यान दो और समझो। हम्म, चलो ये यहाँ तक का होता सारा खेल, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। अब जो हमने अभी तक पढ़ा है, चलो एक बार देख लेते हैं कि ये सब हम क्या बोल रहा है हमको, ये हमसे क्या बोलना चाह रहा है। तो ये हमको बोल रहा है कि भाई जो अंतःरोपण के बाद तुरंत अंतरकोशिका समूह जो होता है, यानी कि जो भ्रूण बाह्य त्वचा बनाता है, यानी कि एक्टोडर्म, यही बात करी हमने, ठीक है, बाहरी स्तर और अंतः त्वचा यानी कि एंडोडर्म बनाता है, यही बात करी। और एक भीतरी स्तर यानी कि जो अंदर का एक लेयर होता है वो बनाता है, विभेदित हो जाती है इसके द्वारा। मतलब जब ये बाहर की बनी और अंदर की बनी तो इससे क्या होती है, एक बीच की लेयर और आ जाती है, ठीक है, जिसको हम मीजोडर्म नाम देते हैं। हम्म, इस बाह्य त्वचा और अंतः त्वचा के बीच जल्दी ही मध्य स्तर यानी कि मीजोडर्म बन जाती है, ठीक है।
ये तीनों स्तर वयस्कों में सभी ऊतकों यानी कि अंगों का निर्माण करते हैं, ठीक है। हम्म, यहाँ ये उल्लेख करना आवश्यक है कि इस अंतरकोशिका समूह में कुछ निश्चित तरह की कोशिकाएं, जिन्हें स्टेम कोशिकाएं यानी कि स्टेम सेल्स कहते हैं, हाँ, जिनमें ये क्षमता होती है कि वो सभी अंगों एवं ऊतकों को उत्पन्न कर सकती है, ठीक है। क्लियर यहाँ तक? ये सारी वही चीजें लिखी हैं जो हमने क्या किया है अभी पीछे, जिनके बारे में बात करी थी, ठीक ठीक है, चलो ओके। भ्रूण का विकास, यहाँ पे एक वीडियो थी, मैं वो वीडियो आपको दिखाना चाहती हूँ। हम्म, कहाँ गया भ्रूण का विकास? हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं, शायद वो इसके बाद है। अच्छा हाँ, ये था उसके बाद। भ्रूण का विकास की अगर हम बात करते हैं तो ये क्या है, सबसे छोटा, कहाँ गया, ये क्या है, सबसे छोटा होता है, ठीक है, जो शुरुआती होता है, यानी कि जो दूसरे मंथ में हमको दिखता है, ठीक है। ये क्या दिखता है हमको, दूसरे मंथ में दिखता है। कहाँ चला गया, ये आया। हम्म, उसके बाद ये ऐसा दिखने लगता है हमको, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, कुछ इस तरीके से ये बढ़ता है तीसरे चौथे महीने में। फिर बच्चा इस तरीके से दिखने लगता है जब उसके क्या है, देखो यहाँ पे रिब्स दिखाई दे रही है आपको, बैकबोन दिखाई दे रही है, इसका देखो आईज भी दिखने लग गई है धीरे धीरे, है ना। उसके बाद देखो कुछ इस तरीके से दिखने लगता है और क्लियरिटी आ जाती है इसके अंदर। फिर देखो ये और बड़ा होता है, है ना, सिक्स मंथ के आसपास इसका ब्रेन यहाँ देखो कितना डेवलप हो चुका है, ठीक है। इसके जो अंदर के जो क्या है, अंदर के जो इसके ऑर्गन्स हैं, ठीक है, वो अच्छे से देखो दिखाई देने लग गए हैं। फिर यहाँ देखो ये और डेवलप हो गया है, इसके दिख रहा है यहाँ पे इसकी पूरे बॉडी के अंदर जो दिख रहे हैं, ये देखो इसकी रीढ़ की हड्डी भी कितने अच्छे से दिख रही है, ठीक है। और ये देखो इसका क्या है, ब्रेन भी दिख रहा है, हम्म, दिख रहा है ना। और ये क्या है हमारा, जब नाइन्थ मंथ का बच्चा हो जाता है, मतलब उसके पैदा होने से पहले कुछ इस तरीके से होता है, हम्म, ठीक है। चलो अगर हम भ्रूण के विकास की बात करते हैं तो क्या है कि भाई भ्रूण के विकास में अगर देखें तो जो संगभरता के बाद भ्रूण का हृदय निर्मित होता है सबसे पहले, ठीक।
क्योंकि बच्चे में सबसे पहले क्या आती है? धड़कन आती है। जैसे ही बच्चा डेढ़ महीने का होता है या उससे ऊपर होता है तो क्या हो जाता है? उसमें धड़कन आ जाती है, जिसको हम किससे सुन सकते हैं? स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं, जो डॉक्टर अपने गले कानों में डालते हैं ना और ऐसे करके ऐसे ऐसे करते हैं वो, ठीक। एक बढ़ते हुए भ्रूण का पहला संकेत उसके हृदय की धड़कनों को ध्यान से सुन के बताया जा सकता है। हम्म, सबसे पहले जब कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है तो यही देखा जाता है कि भाई अब डेढ़ महीना हो गया है लगभग, तो क्या इस बच्चे में धड़कन आ गई है? अगर उस बच्चे में धड़कन आ गई है तो इसका मतलब कि वो जो है उसकी प्रेगनेंसी अच्छे से सेटल हो गई है वहाँ पे। और कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी-किसी बच्चे में धड़कन हो सकता है दो महीने के बाद आती है, ठीक है, कि दो महीने तक जब तक धीरे-धीरे होता है वो तब तक आती है, ठीक। अब संगभरता के दूसरे माह के अंत तक जो भ्रूण होता है उसमें पाद और अंगुलियाँ, यानी कि जो उसके पैर हैं और उंगलियाँ जो होती हैं वो विकसित होने लगती हैं। हम्म, बारह सप्ताह यानी कि पहली तिमाही यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर, यहाँ फर्स्ट ट्राइमेस्टर की बात हो रही है, ठीक है, के लास्ट तक लगभग सभी प्रमुख अंग तंत्रों की रचना हो जाती है, लगभग सभी बन जाते हैं, छोटे छोटे से होते हैं सब बन जाते हैं। लेकिन हम्म, उदाहरण के लिए पैर और जो उसके क्या बोलते हैं बाह्य जनन अंग होते हैं वो अच्छी तरह से विकसित हो जाते हैं, ठीक है, ओके। अब क्या बोल रहा है ये कि गर्भ अवस्था के पाँचवें माह के दौरान गर्भ की पहली गतिशीलता और सर पर बालों का उग जाना, ये सामान्य जनरली देखा जाता है कि जब पांचवा महीना होता है तो ये सब चीजें एक बच्चे में नोटिस करनी शुरू हो जाती हैं, जो हमें किसमें पता चलता है? सोनोग्राफी में पता चलता है, ठीक है। और चौबीसवें सप्ताह के अंत तक यानी कि जो सेकंड ट्राइमेस्टर होता है, ठीक है, इसको क्या है दूसरी तिमा-, तिमाही के लास्ट में यानी सेकंड ट्राइमेस्टर के लास्ट में पूरे शरीर पर क्या होता है, कोमल बाल निकल आते हैं। यानी कि जब बच्चा अंदर गर्भ में होता है, अपने माँ के पेट में होता है, तभी देखो ये बाल वगैरह भी उसकी बॉडी पे तभी आ जाते हैं। हम्म, आँखों की जो पलकें होती है ना वो दिखने लग जाती हैं। हम्म, और ब्रोनियां बन जाती हैं, ठीक। गर्भ अवस्था के नौवें माह के अंत तक गर्भ पूर्ण रूप से विकसित हो जाता है, अगर वो एक स्वस्थ बच्चा है तो। यहाँ पे कंडीशंस होती हैं, ठीक है, और प्रसव यानी कि डिलीवरी के लिए तैयार हो जाता है। करेक्ट तक। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, यहाँ पे आई थिंक वो वीडियो थी जो मैं आपको दिखाना चाह रही थी, लेकिन उससे पहले एक और चीज है जो देखते हैं हम। क्या देखेंगे? एक फ्लो चार्ट बनाएँगे हम, ठीक है, एक फ्लो चार्ट बनाते हैं जहाँ पे हम लिखेंगे ये मंथ है, ठीक, और यहाँ क्या लिखेंगे, उसमें परिवर्तन आ रहे हैं, ठीक है, परिवर्तन।
ठीक है, एक तरफ मंथ हो गए और दूसरी तरफ परिवर्तन हो गए। अगर हम मंथ की बात करते हैं तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ और नौ, नौ महीने होते हैं क्योंकि, ठीक है। चलो ठीक है, देखते हैं। अब सबसे पहले अगर हम पहले महीने की बात करते हैं, फर्स्ट मंथ की बात करते हैं, तो अभी हमने टेक्स्ट में देखा था कि सबसे पहले क्या बनता है, उसका हार्ट बनता है, यानी कि उसका हृदय बन रहा है, ठीक है। तो पहले महीने में क्या हो रहा है भाई, उसका हृदय बन रहा है, हृदय बनता है, ठीक है, जिसकी हम धड़कनें सुन सकते हैं, धड़कन सुन सकते हैं, है ना, सुन सकते हैं, ठीक है। तो पहले जो पहला महीना था वहां ऐसा हुआ। दूसरे में क्या होता है, हाँ दूसरे में हम बात करी थी कि भाई उसके हाथ पैर बनने लगते हैं, उंगलियां बनने लगती हैं, है ना, उसके क्या बने, हाथ पैर, उनकी क्या बनी, उंगली, ठीक है, क्या हुई, बनने लगती हैं, बन जाती हैं, ठीक है। फिर क्या होता है तीसरे महीने में, हमने क्या बात करी थी तीसरे महीने में कि भाई इनके अंगों का निर्माण शुरू हो जाता है। यहाँ पर अंगों का निर्माण क्या हो गया, स्टार्ट हो गया यहाँ पे, ठीक है। अंग तंत्र मतलब, हम्म, अंग तंत्र कौन कौन आते हैं, जैसे पाचन तंत्र हो गया, जनन तंत्र हो गया, पाचन तंत्र हो गया, जैसे जनन तंत्र हो गया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। अब क्या होता है, अगर हम चौथे और पांचवें महीने की बात करते हैं तो जनरली यहाँ पे क्या होता है, चौथे और पांचवें महीने में हम क्या बात करते हैं कि भाई कि, अ, शिशु जो होता है, मतलब उसकी आईज भी डेवलप होने लग जाती है अगर हम बात करें आपकी, लेकिन अगर आपकी बुक की बात करें, टेक्स्ट बुक की, उसमें चौथे महीने में ऐसा कुछ दिया हुआ नहीं है, लेकिन जनरली जो होता है चौथे पांचवें महीने में क्या होता है कि भाई जो शिशु होता है ना, एक माता जो होती है, मदर जो होती है, वो क्या है, चौथे महीने के बाद अपने बच्चे में ना हलचल महसूस कर सकती है अपने पेट में कि हाँ मेरा बच्चा मूवमेंट कर रहा है, ठीक है। कभी कभी आपने पिक्चरों में भी देखा होगा ये सब चीजें कि हाँ बच्चा मूवमेंट करते हुए क्या करते हैं, जो कपल्स होते हैं वो होते हैं कि देखो बच्चा भी मूवमेंट कर रहा है, हम्म। तो चौथे महीने के बाद से क्या होता है, ये चीजें बच्चा शुरू कर देता है अंदर मूवमेंट करना, ठीक है। तो शिशु क्या कर रहा है भाई, गतिशीलता, गतिशीलता ठीक है, बच्चा क्या कर रहा है, गतिशीलता करे, मतलब कि वो अंदर मूवमेंट करना उसने शुरू कर दिया है। इसके साथ साथ बच्चे में क्या चेंज आते हैं, इसके साथ साथ क्या होता है कि भाई उसके क्या होता है, सिर पर, हाँ सिर पर क्या आ जाते हैं, उसके बाल उगने शुरू हो जाते हैं, ठीक है, बाल उगने शुरू हो जाते हैं, ठीक ठीक है। अब बात करते हैं अगर हम छठवें मंथ की, यानी कि सिक्स मंथ की अगर बात कर रहे हैं, तो सिक्स मंथ में क्या हो रहा है भाई, सिक्स मंथ में क्या हो रहा है, उसकी जो बॉडी है, उसका जो शरीर पे छोटे छोटे रुए जैसे ना बाल आने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। क्या हो रहा है भाई, शरीर पे क्या हो रहा है, शरीर पे बाल आने शुरू हो जाते हैं, हम्म? बाल आने शुरू हो जाते हैं, शुरू हो जाते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ क्या होता है, उसकी जो छोटी छोटी सी प्यारी प्यारी सी आंखें होती हैं ना, उसमें क्या होता है, उसमें पलकें आने शुरू हो जाती हैं, हाँ पलकें उसमें बननी शुरू हो जाती हैं। तो क्या लिखेंगे इसको हम, जो आंखें होती हैं, ठीक है, आंखों में क्या होता है, पलकें बननी शुरू हो जाती हैं, ठीक है, पलकें बननी क्या हो रही है, शुरू हो जाती हैं, ठीक, ओके। अब सेवेंथ, एट्थ और नाइन्थ, ये जो तीन महीने होते हैं, इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है कि जो बच्चे के अंदर के ऑर्गन्स हैं, ठीक है, वो क्या होता है, वो धीरे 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 टाइम लेते हैं अपने आप को डेवलप करने के लिए, ठीक है। हम्म, डेवलप होंगे तभी तो एक स्वस्थ बच्चा पैदा होगा। तो ये जो तीन महीने होते हैं ये इसको इसीलिए चाहिए होता है, ठीक है। और नौ से साढ़े नौ, यानी कि नौ से नौ पॉइंट फाइव, नौ से नौ पॉइंट फाइव, ये जो मंथ होते हैं, हम्म, इनमें क्या होता है, डिलीवरी के पूरे पूरे चांसेस होते हैं, ठीक है, कि अगर नौ महीने कंप्लीट कर लिए एक फीमेल ने तो हो सकता है नौ महीने में उसकी डिलीवरी हो जाए, और कभी-कभी नाइन पॉइंट फाइव भी होता है, बुक के हिसाब से नाइन पॉइंट फाइव है, तो ठीक है, तो हम लेकिन कंफर्म नहीं कह सकते कि नौ है या नाइन पॉइंट फाइव है, ठीक, तो इसके बीच का टाइम ले सकते हैं हम, हम्म, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है भाई, नौवें महीने में क्या हो जाता है, प्रसव हो जाता है, यानी कि डिलीवरी हो जाती है उस महिला की, ठीक है। अब यहाँ पे टाइम आता है भाई आपको एक प्यारी सी वीडियो दिखाने का, और वो वीडियो देख के ना यकीन मानिए आपको खुद बहुत खुशी होगी जो चीजें यहाँ हो रही है उसको देख के। हम्म, चलो ठीक है, इसके लिए क्या करना पड़ा, पड़ेगा मुझे, इस स्क्रीन को थोड़ा सा बंद करना पड़ेगा और फिर से इसको चालू करना पड़ेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। और, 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 और ये तो हमने देख लिया था, है ना, ये भी देख लिया था हमने, ये भी देख लिया था हमने। चलो आ गए हैं मेन मुद्दे पे अपने। यहाँ पे एक वीडियो है, देखो ये छोटा सा बच्चा है, ठीक, ये देखो, ये क्या है इसकी? एम्बिकल कॉर्ड है, जिसके बारे में हमने बात करी थी, नाभि रज्जु जिसको हमने बोला था एम्बिकल कॉर्ड। ये वो एम्बिकल कॉर्ड है जिसमें क्या होता है, बच्चा इसी से क्या है, पोषण तत्व जो होते हैं वो अपनी माँ के शरीर से लेता है, ठीक है, ऑक्सीजन लेता है और क्या देता है, और यही चीज क्या करती है वापस, जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है, अपशिष्ट पदार्थ मतलब जो वेस्ट मटेरियल होता है उसकी बॉडी से जो बाहर निकलता है, यानी कि फीकस, ठीक है, वो क्या करता है, वो इसी के थ्रू बॉडी से बाहर जाता है। मतलब पोषक तत्व भी इसी से अंदर आ रहे हैं और जो वेस्ट मटेरियल है वो भी इसी से बाहर जा रहा है, ठीक है। तो ये कॉमन काम कर रही है यहाँ पे, ठीक है। ओके, आगे देखो, देखो धीरे धीरे इसका ब्रेन बन रहा है, देखो इसका हार्ट बन गया है, देखो यहाँ पे दिख रहा है, ये पीछे इसकी बैकबोन बन गई है, देखो इसकी हड्डियां बन गई, यहाँ ब्रेन और हार्ट है, यहाँ देखो ये हड्डी बननी शुरू हो गई है इसकी तीसरे महीने में। हम्म, कितना खुश है देखो बच्चा। हाँ देखो चार से छह महीने में क्या हो रहा है, उसके सेंसेस डेवलप हो रहे हैं, ठीक है, चार से छह महीने में इसके सेंसेस डेवलप हो रहे हैं, इसके शरीर पे बाल आ रहे हैं, है ना। सेंसेस क्या है, इसकी नाक है, आंख है, ठीक है, इसकी स्किन है, जीभ है और कान है। प्लस क्या हो रहा है, मूवमेंट कर रहा है बच्चा यहाँ पे, है ना। बताया था ना कि चौथे महीने के बाद से जो फीमेल होती है, जो माँ होती है, वो ये चीज नोटिस करना शुरू कर देती है कि मेरा बच्चा क्या कर रहा है, अंदर हलचल कर रहा है, मूवमेंट कर रहा है। हम्म, जो बेस्ट पल होता है जो एक फीमेल रियलाइज करती है अपने बच्चे के लिए, तब उसको एहसास होता है कि हाँ उसके अंदर कुछ है, ठीक है। ऐसा लग रहा है ना कि इससे बाहर आ जाएगा अभी, कितना सुंदर लग रहा है। हम्म, मैंने बोला था ना कि अगर ये देखोगे तो आपको सच में बहुत खुशी होगी। हो रही है ना देख के? हम सब अपने माँ के गर्भ में यानी कि उनके पेट में थे तो हम सब भी ऐसे ही थे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो सातवें से नौवें महीने में क्या हो रहा है, बच्चा डेवलप हो रहा है, सिर्फ सिर्फ डेवलप हो रहा है, और इसके साथ साथ जो उसके लंग्स हैं, उसके फेफड़े हैं, थोड़ा सा उनमें इन्हांसमेंट होता है, मतलब वो डेवलप हो जाते हैं, विकसित हो जाते हैं। हम्म, तो ये था इसमें। हमने भ्रूण के विकास की बात करी थी, तो चलो ये भ्रूण का विकास एक बार देख लो। हम्म, जहां पर हम इस वीडियो को देखते हैं, हमने वीडियो देखी थी ना कि देखो यहाँ पर इसका हार्ट बनना शुरू हो गया था, ठीक है, इसका हार्ट और ब्रेन बना है देखो दूसरे महीने में, ठीक है। फिर क्या हुआ, देखो बैकबोन दिख रही है, ये बैकबोन है इसकी। फिर देखो इसके क्या हो रहे हैं, हाथ और पैर बन रहे हैं तीसरे महीने में, है ना। उसके बाद देखो क्या है, ये एम्बिकल कॉर्ड है, ठीक है, क्या ये एम्बिकल कॉर्ड है जो क्या करती है, प्लेसेंटा से जुड़ी हुई होती है, मतलब माँ से, माँ के शरीर से और बच्चे से जुड़ी हुई होती है। क्या करती है, ये बच्चे को पोषण देती है, ठीक है। इसके थ्रू बच्चा क्या करता है, ऑक्सीजन भी लेता है, हम्म, और इसी से बच्चा कार्बन डाइऑक्साइड बाहर भी छोड़ता है, और क्या करता है, जो उसके वेस्ट मटेरियल है, अपशिष्ट पदार्थ है, उसको भी बाहर निकालता है इसी एम्बिकल कॉर्ड की वजह से, हम्म, नाभि रज्जु जिसको बोला हमने। चलो देखो अब चौथे महीने, चौथे से छठे महीने में क्या हो रहा है भाई, इसके शरीर पे क्या आ रहे हैं, बाल आ रहे हैं, ठीक है।
चलो जी ठीक है, उसके जो सेंसेस हैं, ठीक है, हम्म, उसके सेंसेस क्या हो गए हैं, डेवलप हो गए हैं। चार से छह महीने के बीच में क्या होता है भाई, इसके जो सेंसेस हैं ये क्या होता है, डेवलप हो जाते हैं। प्लस क्या होता है, वो मूवमेंट करने लगता है, ठीक है। मैंने बताया था कि कुछ जो फीमेल्स होती हैं वो अर्ली सिम्टम दिखाती है कि हाँ उनको जल्दी से मतलब चार महीने से पहले से महसूस होने लगता है कि बच्चा क्या कर रहा है भाई, मूवमेंट कर रहा है। कुछ होती है कि चार महीने कंप्लीट होने के बाद उनको फील होता है कि हाँ मूवमेंट कर रहा है बच्चा, ठीक है। और मैंने कहा था ये बेस्ट पल होता है जब एक औरत क्या फील करती है कि हाँ मेरा बच्चा अंदर अच्छा है, अच्छे से खुश है, ठीक है, ओके। तो भाई चार से छह महीने में ये हो रहा है। उसके बाद क्या होता है, सात से नौ महीने में क्या करता है वो बच्चा, अपने जो उसके अंदर के ऑर्गन्स हैं उनको अच्छे से वेल डेवलप करता है, ठीक है। देखो लंग्स वगैरह दिखा रहा है। और ये करता है, वजन लेता है बच्चा, ठीक है, हाइट लेता है बच्चा, ठीक है। सात से नौ महीने में वो पूरा अपना डेवलपमेंट करता है अंदर। और नौ महीने होते के साथ ही आपकी बुक के हिसाब से नौ पॉइंट पांच तक पहुंचते पहुंचते क्या हो जाती है, प्रसव की क्रिया हो जाती है, यानी कि वो माँ के शरीर से बाहर आने के लिए बिल्कुल रेडी होता है, डिलीवरी का टाइम आ जाता है औरत का, ठीक है। चलो ये सब क्या था हमारा, फटाफट से हमारा रिकैप था ये। हाँ चलो जल्दी से आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज का चैप्टर, आज का लेक्चर, ठीक है। किसके साथ, हमारा टॉपिक कौन सा है, प्रसव, ठीक है, ओके। चलो अगर हम प्रसव की बात करते हैं तो यहां पर क्या दिखाई दे रही है आपको, ये एक फीमेल बॉडी दिख रही है, दिख रही है? हम्म, अब इस फीमेल बॉडी में क्या है, ये क्या है, हमारा भ्रूण है, ठीक है। अगर हम बात करें तो क्या है ये, भ्रूण, ठीक है, ओके, भ्रूण है। अब क्या होता है कि 9.5, ठीक है, बुक के हिसाब से 9.5 मंथ, ठीक है, क्या चलता है कि ये बच्चा जो है नौ से नौ पॉइंट पा-, आ, नौ से नौ पॉइंट पांच मंथ जो होते हैं, महीने होते हैं, उसके बीच में माँ के शरीर से बाहर आने के लिए रेडी हो जाता है, ठीक है। चलो ठीक है, अब क्या होता है यहाँ पर ये जो भ्रूण है, इसके अंदर जो भ्रूण है वो यहाँ पर पूरा क्या बन गया है, शिशु बन गया है, ठीक है। चलो जी, ये शिशु बन चुका है पूरा, ठीक है। अब सवाल आता है कि भाई जो माता है उसके प्रसव की क्रिया को, मतलब उसकी जो डिलीवरी होती है, मतलब प्रसव, मतलब वो बच्चा जो बाहर आने की कोशिश करता है, तो उसकी जो मदर है, ठीक है, अगर हम मदर की बात करते हैं तो इस मदर की जो प्रसव की क्रिया होती है, ठीक है, यानी कि डिलीवरी प्रोसेस जो होता है, प्रसव क्रिया जो होती है, उसको कौन, मतलब उसको कौन एक्साइटेड करता है, कौन एक्टिवेट करता है इस प्रोसेस को, हाँ, इस प्रोसेस को कौन एक्टिवेट कर रहा है, कौन जोर डाल रहा है, जल्दी से बताओ कौन जोर डालेगा इसके जो है डिलीवरी के प्रोसेस पे। हम्म, जल्दी जल्दी बताओ कमेंट्स में कौन जोर डालेगा।
तो ठीक है, ये कोई और नहीं है भाई, ये कोई और नहीं है, ये शिशु है। कौन है ये? शिशु ही है। ये शिशु क्या करता है भाई? कुछ हॉर्मोन्स, कुछ हॉर्मोन्स क्या कर रहा है? सिक्रीट कर रहा है, ठीक है। कुछ हॉर्मोन्स क्या कर रहा है? सिक्रीट कर रहा है। कहां पर? यहां पर, इस एरिया में, ठीक है। इसने क्या किए? हार्मोन सिक्रीट कर दिए, ठीक, ओके। चलो अब जब सिक्रीट कर दिया है इसने अंदर, तो क्या होगा भाई? ये मदर की बॉडी से टच करेंगे ये जो हार्मोन्स है, है ना, ये हार्मोन जो है ये मदर की बॉडी से क्या करेगा? टच करेगा, कांटेक्ट में आएगा। किसके कांटेक्ट में आया ये? किसके कांटेक्ट में आया? मदर के, मदर की बॉडी, ठीक है, ठीक है, मदर की बॉडी के कांटेक्ट में आ गया। अब ये क्या करेगा? जब मदर की बॉडी के कांटेक्ट में आएगा क्या करेगा? सिग्नल देगा। हम्म, क्या देगा ये? सिग्नल प्रोवाइड करेगा। क्या करेगा ये? सिग्नल देगा कि भाई यहाँ पे कुछ रिलीज हो रहा है। इसने क्या किया? सिग्नल दे दिया, ठीक। चलो जी, इसने क्या किया? सिग्नल दे दिया, जिसका मतलब है कि जो शिशु है, हम्म, यहां लिख देते हैं कि जो शिशु है उसको क्या होना है? उसको बाहर निकलना है। ये जो अंदर कौन है? नटखट सा शैतान सा बच्चा है, ये क्या कह रहा है? मैं अंदर इतने लंबे टाइम में पूरा डेवलप हो चुका हूं, मैं एक स्वस्थ बच्चा हूं और अंदर मैं थक गया हूं, अब अब मुझे बाहर आना है जल्दी से। तो क्या करेगा ये? हार्मोन्स रिलीज करने शुरू कर देगा। वो हार्मोन क्या करेंगे भाई? जो मदर है उसके बॉडी के कांटेक्ट में आएंगे, ठीक है, कहाँ? गर्भाशय यानी कि यूट्रस में, ठीक, कांटेक्ट में आएंगे, ठीक। और वो हार्मोन्स क्या कहना चाहते हैं माँ से कि भाई अब बच्चे को बाहर आना है, हम्म, अब आपका टाइम आ गया है डिलीवरी का, ठीक है, ओके। तो ये यहां तक था, हम्म, चलो अब जब जो है ये शिशु जो है, अब अब जब ये शिशु है इसका निर्माण हो गया है, इसका क्या हो गया? निर्माण हो गया है, ठीक है, बन गया है ये, ठीक। और इसके अंदर क्या हो गए? सारे के सारे तंत्र क्या हो गए? बन गए हैं। सारे तंत्र क्या हो गए हैं? सारे तंत्र, उनका भी निर्माण हो गया है, ठीक है, सारे तंत्रों का निर्माण हो गया है। अब जब ये बिल्कुल रेडी है, हॉर्मोन्स तक रिलीज कर दिया है जो माँ की बॉडी में, उसके कांटेक्ट में आ चुके हैं, हम्म, तो ये क्या कह रहा है? मुझे बाहर आना है, ठीक है। तो चलो देखते हैं भाई कि क्या देखते हैं, ये प्रोसेस कैसे होता है। कौन सा प्रोसेस कहाँ गया? ये वाला प्रोसेस, कि ये प्रोसेस कैसे होता है, ठीक है। चलो आते हैं अगले पेज पे और बात करते हैं प्रसव की। अब जो प्रसव होता है इसको हम क्या बोलते हैं? चाइल्ड बर्थ भी बोलते हैं, चाइल्ड बर्थ, ठीक है, चाइल्ड बर्थ बोला, साथ साथ इसको क्या डिलीवरी भी बोलते हैं। हाँ, क्या बोला हमने इसको? डिलीवरी बोला, ठीक है। चलो अब ये चीज हो गई। फिर से वो जो अभी हमने एक बॉडी देखी थी ना, एक फीमेल की, चलो फिर से देखते हैं। हम्म, ओके, चलो यहाँ बनाते हैं ऐसे और ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे, ठीक है, ओके। अब इसके अंदर क्या था यहाँ पे, ये इसका क्या है अंदर, बच्चा। चलो इसको कौन से कलर से बना दे, ओके चलो इससे बना देते हैं। कैसा है ये बच्चा, ऐसे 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 इसके हाथ हो गए दोनों, है ना, ये इसके पैर हो गए हैं देखो, ठीक है, ये इसकी आंखें हैं, ये नाक है, ये हंस रहा है यहाँ पर, ठीक है, ओके, ठीक है। अब क्या हो रहा है, इससे एक ये एम्बिकल कॉर्ड यहाँ लगी हुई है इसके माँ के शरीर से, ठीक है, ओके, जिसको क्या बोला हमने, अपरा बोला, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। तो ये क्या है, अपरा, क्या हो गई ये, अपरा हो गई, ठीक है। अपरा क्या होती है, उत्कीय क्या होती है, ये लिख देती हूँ, चलो कभी भूल जाओ आप। उत्कीय क्या होती है, संरचना होती है, ठीक है, ये उत्कीय संरचना हो गई। अब क्या होता है, ये जो अपरा होती है इससे क्या होता है, हम्म, नाभिरज्जु जुड़ी हुई होती है। ये क्या है, नाभिरज्जु, नाभिरज्जु, ये किससे जुड़ी हुई है, अपरा से जुड़ी हुई है, ठीक है, ये क्या है, अपरा से जुड़ी हुई है। चलो ठीक है, अब क्या हो गया, अब हम यहाँ किसकी बात करेंगे, हम इस प्रसव की बात करेंगे, ठीक है। अब इस प्रसव की बात करेंगे कि ये जो डिलीवरी प्रोसेस होता है कि एक्चुअली में होता कैसे, या क्या ऐसा होता है कि जो औरत होती है उसको इतना दर्द होता है, हम्म, और <clears throat> ठीक है दर्द हुआ, नॉर्मल डिलीवरी हो गई, ठीक है, तो बच्चा बाहर आ गया। एक और होता है कि अगर ठीक है दर्द हो रहा है लेकिन जब नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पा रही तो क्या होता है, उसका फिर ऑपरेशन होता है, ऑपरेशन से बच्चा बाहर आता है, हम्म। लेकिन हमें यहाँ क्या बात करनी है, सिर्फ नॉर्मल डिलीवरी के बारे में बात करनी है कि भाई योनि के द्वारा क्या होता है, बच्चा कैसे बाहर आएगा, हमें सिर्फ ये बात करनी है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ क्या है अब, हम्म, यहाँ पर शिशु अपनी मादा को कैसे कहता है, अगर हम शिशु की बात करें, अगर यहाँ पर शिशु है, ये क्या कर रहा है? मैं आपको लिख के क्यों समझा रही हूँ एक एक चीज, मैं यहाँ लिखूँगी तो आपको वो चीज याद रहेगी कि हाँ मैम क्या लिख रही है, ठीक है। तो इस चीज पे ध्यान देना कि जो टेक्स्ट लिख रही हूँ वो इस तरीके से एरो लगा के क्यों लिखती हूँ मैं, जो मेन मेन पॉइंट है ना वो आपको याद रहे, क्योंकि पूरी की पूरी लाइन आप याद नहीं रख पाओगे, लेकिन जो मेन पॉइंट्स है वो क्या करोगे आप याद कर लोगे कि अच्छा शिशु है, ठीक है, अगर हमने शिशु की बात करी, ठीक, तो यहाँ क्या हुआ, ये जो है अपनी जो मादा का शरीर है, ठीक है, अगर मैं लिखती हूँ मादा का शरीर, ठीक है, अब मैं लिखती हूँ चलो मादा का शरीर है, शिशु जो है अपनी मादा को कैसे कहता है, कैसे कहता है कि भाई मुझे बाहर आना है, जब कि इसके पूरे अंगों का निर्माण हो चुका है, ठीक, इसके पूरे अंगों का निर्माण हो चुका है। हम्म, तो अब जब यहाँ पर इसके अंगों का निर्माण हो गया, अगर मैं यहाँ लिख देती हूँ चलो अंगों का निर्माण, अंगों का निर्माण मतलब इसकी बॉडी में सब कुछ होगा, ग्लैंड्स भी होंगी, ठीक है। तो उन ग्लैंड्स में एक और ग्लैंड होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, एड्रेनल ग्लैंड बोलते हैं, ठीक है। क्या बोला हमने, एड्रेनल, एड्रेनल ग्लैंड, ठीक है। इस एड्रेनल ग्लैंड को क्या बोलते हैं हम, अधिवृक्क ग्रंथि। हम्म, क्या बोला, चलो इसको ऐसे कर, अधिवृक्क, अधिवृक्क ग्रंथि, ठीक है, अधिवृक्क ग्रंथि। तो इतने सारी चीजों में ये ग्लैंड भी है, है ना। अब क्या होगा, ये जो अधिवृक्क ग्रंथि है, ठीक है, इससे क्या होगा, ये हार्मोन सीक्रीट करेगा। हार्मोन क्या करेगा, सीक्रीट करेगा, ठीक है। ये जो एड्रेनल ग्लैंड है ये हार्मोन क्या कर रही है, सीक्रीट कर रही है, निकाल रही है, ठीक, ओके। अब ये जो हार्मोन यहाँ पर सीक्रीट हुआ है, ये जो हार्मोन यहाँ पर सीक्रीट हुआ है, इसे क्या कहेंगे, हम्म, क्या कहेंगे इसको, एंड्रोजन, एंड्रोजन हार्मोन, ठीक है। क्या नाम है इस हार्मोन का, एंड्रोजन हार्मोन, ठीक है। अब इस एड्रेनल ग्लैंड ने क्या किया, एक हार्मोन सीक्रेट किया जिसका क्या नाम है, एंड्रोजन हार्मोन है। ये फ्लो चार्ट है, ठीक है, इस फ्लो चार्ट को आप याद कर लो, ठीक है। ट्रस्ट मी, कभी नहीं भूलोगे इस तरीके से फ्लो चार्ट बना के पढ़ोगे तो। टेक्स्ट अगर लिखोगे ना वो भूल जाओगे, लेकिन फ्लो चार्ट बनाओगे तो क्या होता है, शॉर्ट चीजें होती हैं। हम्म, हमें चीजों को शॉर्ट चीजें जैसे हमने क्या पढ़ा था, पादप जगत में पढ़ा था ना कि भाई पादप जगत था, वहां हमने फ्लो चार्ट देखा था कि पादप पादप जगत को दो में विभाजित किया है, किसमें भाई, एक फूल वाले एक बिना फूल वाले। फिर बिना फूल वालों को देखा था, फिर फूल वालों को देखा था। वो क्या था, वो फ्लो चार्ट था, हम्म वो इजी था इसलिए हमको याद हो गया था, है ना। अगर वही चीजें टेक्स्ट में लिखी होती पूरी पूरी लाइनों में, क्या आपको याद होती? नहीं याद होती ना। तो बिल्कुल इसीलिए मैं यहाँ पे फ्लो चार्ट लिखती हूँ ताकि चीजों को आप समझो कि मैं क्या लिख रही हूँ। और बेटर वो है कि अगर मैं लिख रही हूँ ना तो कॉपी पेन लेके बैठा करो कि साथ साथ आप लिख रहा, लिखते रहो, ठीक है। अगर मैं खाने पीने के लिए बोलती हूँ साथ रख के बैठो, तो उसके साथ साथ कॉपी किताब भी लेके बैठो, पेन भी लेके बैठो, ताकि ये चीजें आप नोट करते चलो। नहीं करोगे तो फिर नहीं कर पाओगे। हम्म फ्लो चार्ट सबसे बेस्ट तरीका होता है चीजें याद करने का, क्योंकि वो शॉर्ट फॉर्म में होती हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्या हुआ भाई, ये जो एंड्रोजन हार्मोन था ये सीक्रेट हो गया। अब ये जो एंड्रोजन हार्मोन है ये क्या होगा, ये जो एंड्रोजन हार्मोन है ये क्या होगा, यहाँ पर ये अपरा के कांटेक्ट में आएगा, अपरा के कांटेक्ट में आता है, ठीक है, यानी कि प्लेसेंटा के कांटेक्ट में आ गया। क्यों आया भाई, क्योंकि ये तो बच्चा जो है ना यहाँ पे, ठीक है, ये क्या हो रहा है भाई, जो एड्रेनल ग्लैंड थी उसने क्या किया, हार्मोन सीक्रेट किया, वो हार्मोन जो है एंड्रोजन हार्मोन कहलाया, और वो जो अपरा है, ठीक है, अपरा जो है ये रहा, ठीक है, इसके कांटेक्ट में आएगा, ठीक है। अब जब ये अपरा के कांटेक्ट में आएगा तो क्या होगा, अपरा इसको क्या करेगी, हम्म, इसको एस्ट्रोजन हार्मोन में क्या कर देगी, बदल देगी। किसमें, एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन हार्मोन, ठीक है, इसमें क्या करेगी, ये बदल देगी। यहां तक कोई डाउट है? नहीं है ना? हम्म, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, अब क्या करेगा, ये जो एस्ट्रोजन हार्मोन है ये क्या करेगा, ये कहाँ जाएगा, गर्भाशय में जाएगा, यानी कि यूट्रस में जाएगा, ठीक है। चलो इसको हम अगले पेज पे लेके जाते हैं एस्ट्रोजन को, ठीक है। ये जो एस्ट्रोजन है, एस्ट्रोजन हार्मोन, ठीक है, ये कहाँ जाएगा, यूट्रस में, यानी गर्भाशय में जाएगा, ठीक, ओके। चलो ये चला गया गर्भाशय में, गर्भाशय यानी कि यूट्रस में चला गया ये, ठीक है। लेकिन गर्भाशय में कहाँ जाएगा, गर्भाशय में जाएगा, हाँ, लेकिन गर्भाशय में कहाँ जाएगा, तो उसके लिए चलो फिर से हम एक बार क्या करते हैं, मादा जनन तंत्र को फटाफट से बना लेते हैं।
ठीक है, एक रफ डायग्राम है, ओके, ठीक है। ये मादा जनन तंत्र हमें पता था कि यहाँ तीन परतें होती हैं, ओके, तीन परतें होती हैं, हमें मालूम थी। हम्म, एक तो ये वाली हो गई, रफ डायग्राम है, ठीक है, एक ये वाली हो गई, इसके बाद यहाँ पर एक और आएगी, ठीक है, इसके बाद एक और आएगी, ठीक, इस तरीके से, ठीक है, ऐसे ही था। सबसे बाहर वाली लेयर कौन सी थी? हाँ, सबसे बाहर वाली लेयर पेरीमेट्रियम, हम्म, यही थी। बीच वाली कौन सी थी? मीजोमेट्रियम, ठीक, और लास्ट वाली कौन सी थी? एंडोमेट्रियम, ठीक है, यही थी ना, तीन लेयर इस तरीके से, है ना। यहाँ पे क्या थे? अंडाशय थे, है ना। ये क्या हमारा गर्भाशय है ये, ठीक। ये क्या है? गर्भाशय ग्रीवा है, गर्भाशय ग्रीवा, ठीक है। ये क्या है? ये योनि मार्ग है, यही था हमारा, है ना। चलो ठीक है, अब क्या हो रहा है यहाँ पे? गर्भाशय के कौन से भाग में जाएगी ये? हम्म, गर्भाशय के कौन से भाग में जाएगा ये एस्ट्रोजन हार्मोन? अरे भाई ये जाएगा मध्य स्तर, ठीक है, या फिर मध्य गर्भाशय, मध्य गर्भाशय जिसको हम क्या बोलते हैं? मायोमेट्रियम, ठीक है। ओ मायोमेट्रियम, मायो, मीजो मीजो बोलते बोलते वो मीजो ही लिख दिया, मायोमेट्रियम, ठीक है। चलो ये मध्य गर्भाशय में पहुँच गया। अब ये यहाँ पहुँच के क्या करेगा? ठीक है, ये जो एस्ट्रोजन हार्मोन था ये गर्भाशय में पहुँचा, गर्भाशय से उसके मध्य गर्भाशय यानी मायोमेट्रियम में पहुँचा, लेकिन यहाँ पहुँच के क्या करेगा ये? हम्म, बताओ बताओ क्या करेगा? तो ये यहाँ पहुँच के क्या करेगा? ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन हार्मोन रिसेप्टर, ठीक है, ऑक्सीटोसिन हार्मोन रिसेप्टर, ठीक है, बनाता है, ठीक है। यहाँ पर क्या बनेगा? ऑक्सीटोसिन हार्मोन रिसेप्टर बनेगा यहाँ पे, ठीक है, ओके। उसके बाद क्या होगा? फिर यहाँ पर क्या होगा? ये जो मायोमेट्रियम है यहाँ पे क्या होंगे? रिसेप्टर्स मौजूद होंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ रिसेप्टर बन रहे हैं तो यहाँ क्या है? रिसेप्टर मौजूद है, ठीक। यहाँ क्या है? रिसेप्टर मौजूद है, ठीक है। चलो जी ठीक है, यहाँ रिसेप्टर है, हम मान लेते हैं, ठीक है, यहाँ पर रिसेप्टर है, ओके ठीक है। अब क्या होगा, ये जो रिसेप्टर है इसकी इंफॉर्मेशन कहाँ जाएगी कि भाई मायोमेट्रियम में कुछ तो खलबली मच रही है, ठीक है। हमारा ब्रेन बोलेगा कुछ तो वहाँ गड़बड़ है दया, कि इतनी हलचल कैसे है, हाँ। तो क्या होगा भाई, इसकी जो इंफॉर्मेशन है, इसकी इंफॉर्मेशन कहाँ जाएगी, हमारे ब्रेन के पास जाएगी। ब्रेन क्या करेगा, कुछ तुरंत एक्शन लेगा। कौन लेगा इसके अगेंस्ट, इसके अगेंस्ट पिट्यूटरी ग्लैंड लेगी, ठीक है, यानी कि पीयूष ग्रंथि, हम्म, पीयूष ग्रंथि। वो बोलेगी यहाँ कुछ तो गड़बड़ चल रही है भाई, जो ऑक्सीटोसिन, ऑक्सी, ऑक्सीटोसिन हार्मोन यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ी कर रहा है, ठीक है। क्या गड़बड़ी कर रहा है ये पीयूष ग्रंथि क्या करेगी, पिट्यूटरी ग्लैंड उसका पता लगाएगी, हम्म। तो ये क्या करेगी, क्या करेगी ये, हो, ये जो माँ होगी, ठीक है, ये क्या करेगी कि भाई, इसकी इंफॉर्मेशन जो माँ है, ठीक है, अरे फीमेल तो पीछे छूट गई, तो जो मदर है उसकी जो पीयूष ग्रंथि है, ठीक है, किसकी, मदर की पीयूष ग्रंथि यहाँ पर जाएगी, ठीक है, कि भाई यहाँ पर रिसेप्टर मौजूद है और कुछ गड़बड़ चल रही है, तो भाई पीयूष ग्रंथि तुम देखो कि वहाँ हो क्या रहा है, ठीक है, जो मदर है उसका ब्रेन बोलेगा, ठीक है। तो ये जो पीयूष ग्रंथि है यहाँ पर क्या होगा कि भाई जितने भी रिसेप्टर बनेंगे यहाँ पर, यहाँ पर जितने भी रिसेप्टर बनेंगे, अगर हम बात करें जितने भी रिसेप्टर क्या करेंगे, बनेंगे, जितने भी रिसेप्टर बनेंगे उतना ही जो माँ की बॉडी है वो ऑक्सीटोसिन हार्मोन का क्या करेगी, रिलीज करेगी, ठीक है, उतना ही ऑक्सीटोसिन हार्मोन क्या होगा, रिलीज होगा, ठीक है, क्या होगा, रिलीज होगा, ठीक है। जितना ज्यादा यार रिसेप्टर बनेंगे ना, खूब सारे खूब सारे खूब सारे बनते जा रहे बनते जा रहे बनते जा रहे, उतना ही क्या होगा, ये हार्मोन रिलीज हो जाएगा, उतना ही, जितना ये होगा उतना ही ये होगा, फटाफट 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 फटाफट, ठीक है, चलो ठीक है, उतना ही ये होगा। इसका मतलब ये है कि भाई जो प्रसव की क्रिया है उसमें कौन सा हार्मोन का मेन रोल आता है, हम्म, बताओ बताओ, अभी हम किस हार्मोन की बात कर रहे हैं कि भाई जो प्रसव की क्रिया है, जो प्रोसेस है, ऐसा कौन सा हार्मोन है, फटाफट कमेंट में बताओ जिसका मेन रोल आता है यहाँ पे, बताओ, वेट कर रही हूँ, चैटिंग मत करो, हम्म, पढ़ लो जल्दी, बताओ कौन सा हार्मोन है। लो मैं साइड हो जाती हूँ, देखो आप कौन सा हार्मोन है जिसका मेन रोल है, हम्म, अरे भाई ये है ऑक्सीटोसिन हार्मोन। ये क्या है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, किसमें, डिलीवरी के पूरे प्रोसेस में, ठीक है। चलो अब ये ऑक्सीटोसिन जो है ये क्या हो गया, रिलीज हो गया। हम्म, ये क्या हो गया, रिलीज हो गया। अब ये रिलीज होके क्या करेगा, ये कहाँ जाएगा, मायोमेट्रियम में जाएगा। चलो ठीक है, रिलीज होके कहाँ चला गया, मायोमेट्रियम में चला गया, ठीक है। अब सारे ऑक्सीड, अब क्या होगा कि यहाँ पर मायोमेट्रियम में क्या होगा, जितना भी क्या था ऑक्सीटोसिन हार्मोन था सब यहाँ पहुँच जाएगा। हम्म, यहाँ रिलीज हुआ रिसेप्टर्स की वजह से और कहाँ पहुँचा, सीधे ये मायोमेट्रियम में पहुँच गया, ठीक है, यानी कि मध्य गर्भाशय में पहुँच गया। ये लिख देती हूँ, चलो, मध्य गर्भाशय, ठीक है, ये मध्य गर्भाशय में पहुँच गया है, ठीक। चलो ठीक है, अब जब ये मध्य गर्भाशय में पहुँच गया है तो यहाँ क्या हो रहा है भाई, जो मायोमेट्रियम को क्या कर रहा है, ये फोर्स कर रहा है। जब ये यहाँ पहुँच गया है रिसेप्टर, यहाँ पहुँच गया है तो क्या कर रहा है, फोर्स कर रहा है ये, ठीक है, फोर्स कर रहा है। क्या फोर्स कर रहा है, संकुचन, ठीक है, संकुचन करता है, मतलब वहाँ पे अंदर की तरफ दबाव बनाता है। कौन, ये जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन है, ठीक है, किसमें, मायोमेट्रियम में, ठीक है। यहाँ क्या कर रहा है, दबाव बना रहा है। अब उस दबाव की वजह से क्या होगा, ठीक है, ये बच्चा कहाँ है भैया, यहाँ पे ये भ्रूण है, ठीक है। अब जब यहाँ से प्रेशर बनेगा, आप समझो कि अगर बच्चा बीच में है, ठीक, और दोनों तरफ से क्या बन रहा है, प्रेशर बन रहा है, है तो वो बच्चा क्या करेगा, जितना प्रेशर बनेगा उतना नीचे जाएगा। अगर यहाँ से प्रेशर लग रहा है इस तरफ तो बच्चा कहाँ जाएगा, नीचे जाएगा, ठीक है, बच्चा कहाँ जाएगा, नीचे जाएगा, जितना प्रेशर लगेगा दोनों तरफ से, संकुचन की क्रिया होगी, ठीक है, किसकी वजह से, ऑक्सीटोसिन की वजह से होगी, ठीक है। क्या हो रहा है, दोनों तरफ से फोर्स लग रहा है और ये बच्चा फोर्स की वजह से नीचे आ रहा है और धीरे धीरे करके यहाँ से क्या आ जाएगा, बाहर आ जाएगा, ठीक है, बाहर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ क्या होता है, उससे भी पहले जब बाहर आता है तो यहाँ पर जैसे ही बच्चे का क्या आएगा, सिर आएगा। ये बच्चा जो है इसका सर जैसे ही यहाँ पर आएगा, यहाँ से दिखाई देगा, दूसरे कलर से बना देती हूँ, है एक ही कलर से दिख नहीं रहा, ठीक है। अब ये जो बच्चा है जैसे ही इसका सर यहाँ पे आ गया, ये क्या है, सर है बच्चे का, ठीक है, आ गया सर। अब जैसे ही यहाँ पे सर आ गया, फिर क्या होगा, पिट्यूटरी ग्लैंड फिर से कुछ कमाल दिखाएगी। जैसे ही बच्चे का सर यहाँ आएगा, वो क्या करेगी, फटाफट से फटाफट से और क्या करेगी, कमांड देगी, नहीं अब ऐसा करो, अब ऐसा करो, ऐसा और हार्मोन रिलीज करो, ठीक है। यहाँ से बैठी बैठी क्या करेगी, वो ऑर्डर देगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, और ज्यादा ऑक्सीटोसिन क्या होगा, रिलीज होगा, ठीक है। यहाँ पर और ज्यादा रिलीज होगा, कहाँ से, पिट्यूटरी ग्लैंड से होगा, ठीक है, ओके। तो मतलब जब यहाँ प्रेशर लगेगा, जब यहाँ प्रेशर लगेगा तो इसका मतलब ये जो पीयूष ग्रंथि है ये क्या करेगी, ऑर्डर देगी कि भाई ऑक्सीटोसिन को और अधिक मात्रा में, ज्यादा क्वांटिटी में क्या करो, रिलीज कर दो, ठीक है। अब जब यहाँ पर सर आ जाएगा बच्चे का, ठीक है, ओके, ठीक है, इतना हो गया। अब क्या होगा इसके बाद, हम्म, इसके बाद क्या होगा, जब यहाँ प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा, कहाँ लिखूं, जब यहाँ पर प्रेशर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, इंक्रीज हो रहा है यहाँ पर प्रेशर, ठीक है, तो गर्भाशय ग्रीवा क्या हो जाएगी, ओपन हो जाती है। इसके प्रेशर से हमने यही बात करी, गर्भाशय ग्रीवा क्या हो रही है, ओपन हो रही है, ठीक, ओपन हो रही है तो बच्चे का सर यहाँ आ रहा है, बच्चे का सर यहाँ आ रहा है तो क्या हो रहा है भाई, पीयूष ग्रंथि कह रही है कि और ज्यादा ऑक्सीटोसिन क्या करो, रिलीज करो, जिसकी वजह से बच्चा क्या आएगा, बाहर आ जाएगा, ठीक है, जिसकी वजह से बच्चा बाहर आ जाएगा और वो क्या कहलाएगा, शिशु कहलाएगा, ठीक है। तो ये पूरी क्रिया क्या है, प्रसव की क्रिया, यानी कि डिलीवरी प्रोसेस है, जो किसी योनि के द्वारा होती है, योनि मार्ग से होती है, नॉर्मल डिलीवरी जिसको कहा जाता है, ओके। और बाहर आके बच्चा क्या है, बहुत खुश है, फाइनली मैं दुनिया देख रहा हूँ, हम्म, ठीक है, और उसे घर वाले भी खुश हो जाते हैं, है ना। चलो फिर एक वीडियो दिखा देती हूँ, देखो इसी बात पे फटाफट एक वीडियो देख लो। ये देखो बच्चा क्या होता है, इस तरीके से होता है, ठीक है। यहाँ क्या है, ये मायोमेट्रियम के अंदर है, ठीक है, मायोमेट्रियम। अब मायोमेट्रियम पे क्या होगा भाई, जब प्रेशर पड़ेगा दोनों तरफ से, दोनों तरफ से प्रेशर पड़ेगा, ठीक, तो ये बच्चा क्या करेगा, अपने आप को बाहर पुश करेगा। अगर हमें, अगर हमें दोनों तरफ से प्रेशर लगे, इधर भी लोग जो है ना, इधर से भी धक्का मुक्की करें, इधर से भी, तो हम क्या करेंगे, हम सोचेंगे आगे चले जाते हैं, इससे अच्छा ये लोग धक्का मुक्की कर रहे हैं, तो ये भी वही सोच रहा है कि यहाँ से भी धक्का पड़ रहा है, यहाँ से भी धक्का पड़ रहा है, इससे अच्छा मैं आगे बढ़ जाता हूँ, हम्म, ठीक है। तो ये बच्चा जो है देखो इस तरीके से, ये देखो ये क्या है, इसकी एम्बिकल कॉर्ड है, नाभि रज्जु, ठीक है। कहाँ से जुड़ी हुई है ये देखो, अपरा से जुड़ी हुई है, है ना, यानी प्लेसेंटा से जुड़ी हुई है, ठीक है। देखो इस तरीके से क्या है, ये गर्भाशय ग्रीवा खुली है, देखो गर्भाशय ग्रीवा खुल गई है यहाँ पर, है ना, ठीक है। ये क्या है, ये योनि मार्ग है, हम्म, चलो ये देखो इस तरीके से क्या है, गर्भाशय ग्रीवा खुली है और ये बच्चा क्या है बाहर डिलीवर हो रहा है, निकल रहा है, इस तरीके से बाहर आ जाता है, ठीक है। बच्चा बाहर आया, बच्चा सर से बाहर आता है पहले, हम्म, सर से बाहर आता है, ये क्या है इसकी नाभि रज्जु है और ये क्या है अपरा है, ठीक है। ये बच्चा अपने साथ साथ इन दोनों चीजों को भी क्या करता है, बाहर ले आता है, देखो इस तरीके से, ठीक है। और जो माँ का गर्भाशय है फिर से खाली हो जाता है, हम्म, ओके, ये प्रोसेस होती है, ठीक है। यहां तक सभी को क्लियर? मुझे लगता नहीं है किसी को कोई डाउट होना चाहिए। हम्म, आ गया ना समझ में? हाँ ठीक है, कि मतलब जब दोनों तरफ से फोर्स पड़ेगा ना, किस पे, जो मायोमेट्रियम है, जो मध्य गर्भाशय है, दोनों तरफ से उस पे फोर्स पड़ेगा तो क्या होगा, बच्चा नीचे की तरफ जाता है, है ना, नीचे की तरफ जाने की कोशिश करेगा, बाहर निकलने की कोशिश करेगा कि भाई इतने परेशानी से अच्छा है कि मैं खुद ही बाहर निकल जाऊं, ठीक है ना। हम्म, और क्या बताया मैंने कि भाई बाहर निकलने की जो क्रिया है सबसे पहले कौन स्टार्ट करता है, बच्चा खुद स्टार्ट कर देता है हार्मोन रिलीज करके, ठीक है। उसकी एड्रिनल ग्लैंड क्या होती है, हार्मोन रिलीज कर देती है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं कि ये हमसे क्या बोलना चाहता है। तो ये लाइन हमसे कहना चाहती है कि भाई आओ मुझे देखो मैं क्या कह रही हूँ। हम्म, तो चलो देख लेते हैं। ये कह रही है कि मानव में संगभरता की औसत लगभग 9 पॉइंट माह होती है, मतलब कि जो डिलीवरी का टाइम होता है ना लगभग, वो कितना होता है, 9.5 होता है हमारी बुक के हिसाब से, ठीक है। जिस, जिसे गर्भा, गर्भा विधि भी कहते हैं, ठीक है, गर्भा विधि भी कहते हैं, गर्भावधि कहते हैं, ठीक है, यानी कि जिसको हमने क्या बोला, गेस्टेशन पीरियड भी कहते हैं, ठीक है, ओके। अब संगभरता के अंत में यानी कि लास्ट में क्या होता है, गर्भाशय के संकुचनों के कारण, संकुचन मतलब जो दोनों तरफ से प्रेशर बढ़ रहा है, फोर्स बढ़ रहा है, उसके कारण क्या हो रहा है, गर्भ बाहर निकल आता है, ठीक है, यानी कि बच्चा बाहर निकलता है इन्हीं संकुचन, संकुचनों की वजह से, ठीक है। कहते हैं ना कि औरत को जब बहुत दर्द होता है, वो कौन सा टाइम होता है, वो यही टाइम होता है संगभरता का लास्ट टाइम जो होता है, जहां पे बच्चा प्रेशर डाल रहा होता है, जहां पे ऑक्सीटोसिन बहुत ज्यादा अमाउंट में रिलीज हो गया होता है, ठीक है, इसीलिए दर्द होता है, ठीक है। गर्भ के बाहर निकलने की इस क्रिया को क्या बोलते हैं, शिशु जन्म या प्रसव बोलते हैं, ठीक है। क्या बताया था, चाइल्ड बर्थ है ना, या डिलीवरी, ठीक है। हम्म, अब प्रसव एक जटिल तंत्री अंतःस्रावी क्रियाविधि द्वारा प्रेरित होती है, ये भी हमने बात कर ली थी, ठीक है, कि हार्मोन रिलीज होता है, वो क्या करता है, हार्मोन प्रेशर बनाता है, हम्म, तभी तो बच्चा बाहर आता है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। प्रसव के लिए संकेत पूर्ण विकसित विकसित गर्भ अपरा से उत्पन्न होते हैं, ठीक है।
जो हल्के गर्भाशय संकुचनों का प्रेरित, संकुचनों को प्रेरित करते हैं, ठीक है। यानी कि शुरू शुरू में क्या होता है, हल्के हल्के संकुचन होते हैं, हल्का हल्का दबाव बनता है, हल्का हल्का फोर्स पड़ता है, ठीक, जिन्हें गर्भ उत्क्षेपण प्रतिवर्त कहा जाता है। ओके, हम्म, यह मातृ पीयूष ग्रंथि से ऑक्सीटोसिन के निकलने की क्रिया को सक्रिय कर बनाती है, ठीक है। हमने यही बात करी थी ना कि जो फीमेल है, मातृ मतलब जो माँ है, उसकी पीयूष ग्रंथि, वहां से क्या निकल रहा है, ऑक्सीटोसिन, ये हार्मोन निकल रहा है, ठीक है। उसका जो प्रोसेस है उसको क्या बनाते हैं, सक्रिय करता है, यानी एक्टिव कर देता है। सक्रिय मतलब उसको एक्टिव करता है, ठीक है, ओके। ऑक्सीटोसिन जो है गर्भाशय पेशी पर कार्य करता है। हमने यही बात करी थी मायोमेट्रियम के ऊपर, ये क्या करता है, फोर्स डालता है, उसी पे काम कर रहा है ना ये, हम्म। और इसके कारण जोर जोर से गर्भाशय संकुचन होने लगते हैं। यही वो हार्मोन है जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है बच्चे के बाहर आने के लिए, क्योंकि इसी की वजह से एक माँ को क्या होता है, दर्द उठता है। लेकिन शुरुआत तो वो हमारा शैतान बच्चा सबसे पहले वही करता है, ठीक है। अगर उसकी एड्रेनल ग्लैंड जो है, अधिवृक्क ग्रंथि जो है, वो हार्मोन रिलीज नहीं करेगी तो बाकी सबको कैसे पता चलेगा कि क्या हो रहा है यहाँ पे, है ना। तो खेल किसने शुरू किया, बच्चे ने। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। <coughs> ओके, अब गर्भाशय संकुचन ऑक्सीटोसिन के अधिक स्रवण को उद्दीपित, उद, उद्दीपित प्रतिवर्त के कारण यह संकुचन तीव्र से तीव्रतर होता है। अब क्या होता है, मैंने क्या कहा था कि जितने रिसेप्टर्स बनेंगे उतना क्या होगा, उतना ये ऑक्सीटोसिन क्या होगा, रिलीज होगा उतने अमाउंट में, जितना रिसेप्टर उतना क्या ऑक्सीटोसिन, ठीक है। तो जैसे जैसे ये बढ़ता जाएगा वैसे वैसे क्या होगा, ये संकुचन जो है ये क्या होंगे, तीव्र होते जाएंगे, मतलब <coughs> फास्ट होते जाएंगे, ठीक है। हम्म, इससे शिशु मां के गर्भाशय से जनन नाल द्वारा बाहर आ जाता है, ठीक, यानी प्रसव संपन्न हो जाता है, ठीक है ना। अब दर्द से क्या हुआ, मैंने क्या बोला कि भाई जब दोनों तरफ से फोर्स पड़ रहा था, बच्चे ने कहा भैया मैं बाहर आ जाता हूं, मैं इतनी परेशानी नहीं झेल सकता, ठीक है, तो वो क्या हो गया, बाहर आ जाता है, ठीक है। अब शिशु के जन्म के तुरंत बाद ही अपरा भी गर्भाशय से बाहर निकल आती है। दिखाया था ना मैंने पीछे वीडियो में कि अपरा भी बाहर आ गई है ना, उसके साथ साथ भाई, ठीक है, ओके। अब क्या देखना बाकी रह गया हमको, ओके, दुग्ध स्रवण की बात करते हैं। चलो बच्चा बाहर आ गया, ठीक है, अब शिशु क्या हो गया, बाहर आ गया। हम्म, चलो ये हमारा शिशु था, ये क्या आ गया? माँ के शरीर से, मादा के शरीर से बाहर आ गया है। ठीक है, बहुत खुश हैं सब लोग, सब बहुत खुश हैं, बच्चा भी बहुत खुश है कि भैया वो बाहर आ गया है। ठीक, लेकिन ये जो शिशु है, हम्म, लेकिन ये जो शिशु है इसको भूख भी तो लगेगी, हम्म, इसको खाना भी तो चाहिए, तो ये खाने में क्या खाएगा मुझे ये बताओ? क्या इसको हम पिज्जा खिलाएं, बर्गर, टिक्की, पकौड़े, क्या खिलाएं बताओ, बताओ जल्दी, क्या खाएगा ये? हम्म, बोलो। तो भाई ये क्या खाएगा? ये कुछ नहीं खाएगा, ये सिर्फ और सिर्फ माँ का दूध पिएगा। ठीक है, जो माँ से इसको दूध मिलेगा, ठीक है, हमने बात करी थी कि जो है जो मादा की आ, क्या होता है कि जो स्तन ग्रंथियां होती हैं वहां पे क्या होता है भाई, जो दूध होता है वो वहां पे फिल हो जाता है, ठीक है, भर जाता है उसके अंदर, ठीक है, गुहाओं में भर जाता है। वो जो दूध होता है वो इस टाइम पे बच्चे के लिए काम आता है, ठीक है, जो वहां पे दूध बनता है, ठीक है, तो वो ही दूध यहाँ पर बच्चा पीता है, ठीक है। और उस दूध की वजह से क्या होता है, जो ब्रेस्ट का साइज होता है वो क्या होता है, बड़ा हो जाता है, क्योंकि बच्चे को प्रॉपर तरीके से दूध चाहिए। हम्म, और ये जो दूध होता है ना, ये बच्चे के लिए बहुत जरूरी होता है, क्योंकि ये पोषक तत्वों से भरा हुआ होता है। और ऐसा कहा जाता है कि अगर अगर ये जो दूध है बच्चे को ना मिले तो उसकी जो दिमाग की वृद्धि होती है ना, वो और बच्चों के मुकाबले, मतलब जिनको ये दूध मिला हुआ होता है, कम होती है, स्लो होती है, होती है पर स्लो हो जाती है ये प्रोसेस, ठीक है। इसीलिए ये जो टाइम होता है ना बच्चे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कौन सा? छह महीने तक, ठीक है। ये जो छह महीने होते हैं बच्चे के पैदा होने के बाद, ये उसके लिए बहुत जरूरी होता है कि वो अपनी माँ से क्या ले, दूध ले, ठीक है। यहां तक क्लियर? चलो थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं हम। हम्म, ओके। स्त्री की स्तन ग्रंथियों में क्या सगर्भता के दौरान कई प्रकार के बदलाव होते हैं, ये हमने ऑलरेडी देखा अभी, है ना। सगर्भता के अंत तक इनसे दूध उत्पन्न होने लगता है, <coughs> है ना। हम्म, इस प्रक्रिया को दुग्ध स्रवण या लैक्टेशन कहते हैं, ठीक है। मतलब माँ की स्तन ग्रंथियों से क्या दूध निकलना, ठीक है, क्या कहलाएगा? दुग्ध स्रवण कहलाएगा, ठीक। यह माँ को अपने नवजात शिशु की आहार पूर्ति करने में मदद करता है, क्योंकि बच्चा दूध के अलावा कुछ ना खाएगा ना पिएगा, उसको सिर्फ और सिर्फ ये दूध चाहिए। अब ये जो दूध होता है, ये और देख लो कि ये जो दूध होता है ठीक है, इसको क्या कहते हैं हम? इसे हम क्या कहते हैं? कोलेस्ट्रम बोलते हैं। क्या बोला हमने इसे? कोलेस्ट्रम बोला। ठीक है, अब ये जो कोलेस्ट्रम है ये कैसा होता है? पीला गाढ़ा होता है। ठीक है, कैसा हो गया? पीला गाढ़ा दूध होता है। ठीक है, और ये क्या होता है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। स्टार बना देते हैं लोग यहाँ पर हम। ठीक है, ये क्या होता है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है बच्चे के लिए। क्यों? मैंने बताया था ना, इसमें सारे क्या होते हैं? पोषक तत्व होते हैं, न्यूट्रिशन होते हैं, जो एक बच्चे के जो दिमागी विकास होता है, शारीरिक विकास होता है, उसके लिए बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं। ठीक है, हम्म, अब क्या होता है कि भाई इसमें क्या होता है, क्यों जरूरी होता है, ये क्यों जरूरी होता है? इसमें क्या होता है भाई, प्रतिरोधक, प्रतिरोधक क्षमता ज्यादा होती है बच्चे में। ठीक है, इसलिए जरूरी होता है। जो बच्चा ये दूध पीता है शुरू के छह महीने, उसमें क्या होती है भाई, प्रतिरोधक क्षमता ज्यादा होती है औरों के मुकाबले, तो इसलिए ये बहुत जरूरी है। हम्म, चलो, ये आरंभिक कुछ दिनों तक जो दूध निकलता है उसे प्रथम स्तनीय या खीस यानी कि कोलेस्ट्रम कहते हैं, जिसमें बहुत प्रकार की प्रतिरक्षी यानी कि एंटीबॉडीज होती हैं। ठीक है, अभी बताया ना मैंने पहले पिछले पेज पे है ना। हम्म, प्रतिरक्षी तत्व समाहित होते हैं जो नवजात शिशु में प्रतिरोधी क्षमता उत्पन्न करने के लिए परम आवश्यक होते हैं। अभी मैंने पहले बात कर ली है, है ना। ठीक है, एक स्वस्थ शिशु की वृद्धि एवं विकास के लिए प्रसव के बाद आरंभ के कुछ माह तक, कुछ माह मतलब एटलीस्ट छह महीने, एटलीस्ट, उससे कम नहीं, एटलीस्ट छह महीने <clears throat> तक शिशु को स्तनपान कराने की सलाह डॉक्टर देते हैं। ठीक है, और इसी के साथ फाइनली ये चैप्टर हम यहाँ पे सक्सेसफुली खत्म कर लेते हैं, है ना। आया ना मजा आज के भी चैप्टर, आज के लेक्चर में? हम्म, आया मजा? हम्म, ठीक है। तो आज हमने क्या बात करी भाई, बोलो? प्रसव की बात करी, हम्म, कि जो शैतान सा बच्चा है सबसे पहले यही स्टार्टिंग कर देता है, भाई मुझे बाहर आना है, मैं बोर हो गया हूं अंदर, है ना। क्योंकि अंदर क्या होता है, अंदर बिल्कुल सब कुछ काला काला होता है, कुछ नहीं दिखता है, तो बेचारा बच्चा आंख भी खोलेगा तो क्या दिखाई देगा उसको, है ना। तो कहता है मुझे बाहर आना है, मैं थक गया हूँ बस बहुत ज्यादा, तो वो हार्मोन सिक्रीट करवा देता है भाई एड्रेनल ग्लैंड से, है ना। सिक्रीट हो गया, फिर क्या हो गया भाई, फिर वो घूम घाम के पीयूष ग्रंथि के थ्रू कहाँ पहुंचा, यूट्रस यानी गर्भाशय के कहाँ, मायोमेट्रियम, मायोमेट्रियम में पहुंच गया, वहां क्या हो गया, ऑक्सीटोसिन रिलीज करवा दिया भाई हमारी पीयूष ग्रंथि ने कि भाई जल्दी जल्दी क्या करो, ऑक्सीटोसिन रिलीज करो, बच्चे को बाहर जाना है, ठीक है, बच्चा अंदर परेशान हो रहा है क्योंकि बच्चे ने स्टार्टिंग करी ना हार्मोन रिलीज करने की, तो हमारे दिमाग ने बोला अच्छा बच्चे को बाहर जाने का मूड बन गया है तो चलो भाई ऑक्सीटोसिन रिलीज कर दो, ज्यादा अमाउंट में करो करो करो। तो क्या हो गया भाई, वो क्या हो गया, गर्भाशय ग्रीवा से होते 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 योनि के द्वारा बाहर आ जाता है। हम्म, और बच्चे के साथ सबसे, बच्चा सबसे पहले अपने सिर से बाहर आता है, ठीक, सिर से बाहर आ गया, उसके बाद क्या, उसके साथ साथ जो नाभि रज्जु होती है वो भी बाहर आ जाती है, और जो, जिसको हम एम्बिकल कॉर्ड बोलते हैं, ठीक है, उसके साथ साथ अपरा यानी प्लेसेंटा भी बाहर आ जाता है। हम्म, अब जब बच्चा बाहर आ जाता है, हमने क्या बात करी, इसको खाना चाहिए, है ना, उसको पोषक तत्व चाहिए। अब बच्चा खुद से तो लेके खा नहीं सकता है ना, तो उसे क्या चाहिए, उसको उसकी माँ चाहिए जो उसको क्या कराए, फीडिंग करा दे, दूध पिलाए उसको, हाँ, क्योंकि उसके दूध में वो सारे पोषक तत्व होते हैं जो एक बच्चे की दिमागी और शारीरिक वृद्धि के लिए, विकास के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं, ठीक, ओके। तो इसी के साथ ये चैप्टर यहाँ फाइनली खत्म। हाँ, और, और, और मुझे लगता है कि ना मतलब इंटरेस्टिंग चैप्टर था, अच्छा चैप्टर था, और समझने वाली चीज ये है कि ये चैप्टर आपको यहाँ क्यों पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। मजाक से हटके अगर चीजों को समझो तो बहुत अच्छा चैप्टर है। आगे चल के अगर बोला जाए तो लाइफ में भी, ठीक है, पर्सनल लाइफ के साथ साथ आपकी प्रोफेशनल लाइफ में भी बहुत काम आएँगी ये चीजें, ठीक है। कल को आप डॉक्टर बनोगे, ठीक है, तो अपने पेशेंट, जब तक आपको खुद को नहीं मालूम होगा अपने पेशेंट्स को क्या क्लैरिफाई करोगे आप, अच्छा ऐसा हुआ तो क्यों हुआ, मैं बुक खोलता हूँ, गूगल खोलता हूँ, हम्म, मैं तब देख के बताता हूँ, ऐसा थोड़ी करोगे। तो इसीलिए ये चीजें आपको यहाँ पे सिखाई जाती हैं कि ये वो समय बेसिक सी चीजें हैं जो आपको यहाँ बैठानी है, समझ रहे हो, यहाँ बैठानी है, यहाँ से ऐसा नहीं यहाँ से सुनो यहाँ से निकाल दो, नहीं, दोनों यहाँ से सुनो तो यहाँ से इस तरीके से सुनो और यहाँ से बंद करो, सुनने के बाद यहाँ से ही बंद कर लो ताकि वो बीच में रह जाए, यहाँ से यहाँ से बाहर ना निकल पाए। हम्म, चलो ठीक है, चलते हैं हम, आते हैं अपने एक और नए चैप्टर के साथ, मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी। अपनी अपनी सीट की बेल्ट खोल लीजिए आप, घूमिए फिरिए मजे करिए। हाँ, मिलते हैं आपसे एक और नए टॉपिक के साथ। आने का वेट कीजिएगा मेरे, कहीं नहीं जाना है, ठीक है। और कोई डाउट हो तो आपको यहीं वापस आना है, क्योंकि यहीं से होगा, कहाँ से, Doubtnut से होगा, ठीक है। चलो बच्चा पार्टी, चलती हूँ मैं, अपना ख्याल रखो, अच्छे से रहो, टाटा बाय बाय। लेकिन पढ़ाई करना मत भूलना और मेरा वेट करना। हम्म।